नोटबुक निकाला करो जैसे ही मैं पढ़ाना स्टार्ट करूं। और तुम्हें क्या करना है, जैसे जैसे मैं कोई कॉन्सेप्ट बताऊं वीडियो पॉज करो और उस कॉन्सेप्ट को एक बार याद करने की कोशिश करो। इसे रिकॉलिंग ऑफ कॉन्सेप्ट्स बोलते हैं। हीलियम का न्यूक्लियस ये पॉजिटिवली चार्ज होता है। क्या होता है? पॉजिटिवली चार्ज। जिस डायरेक्शन में पॉजिटिव चार्ज आएगा current हमेशा वही होगा। एक ही पॉइंट की मैंने दो डायरेक्शन डिफाइन कर दी, विच इज नॉट पॉसिबल. तो याद रखना हमेशा, किसी भी एक पॉइंट की दो डायरेक्शन पॉसिबल ही नहीं है, तो कैसे ये दो इंटरसेक्ट कर सकती हैं आपस में? इंटरसेक्ट कर रही है मतलब डायरेक्शन दो है। सेफ्टी मेजर तुम्हें दे दिया 5 एम्पियर, इससे ज्यादा current फ्लो कराएगा ये 9.1, तो जिस वायर से वो कनेक्ट हो वो वायर जल जाएगी and circuit will break. Magnetic field से डर लग रहा है ना? तो मेरा नाम है अक्षय त्यागी और आपके इस दुख दर्द को मैं दूर करने आ रहा हूं। भाई इलेक्ट्रिसिटी का दुख दर्द हो गया ना दूर, तो बस ऐसे इसका करेंगे। शिट, माइक ले आता हूं मैं। तो हेलो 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 हेलो, कैसे हो बच्चों? तो लास्ट ही क्लास के जो 5 पॉइंट्स थे जो मैंने बोला था ना ढूंढने तुम्हें, वो क्लैरिटी और आंसर तो मिल गए होंगे ना भाई। चलो बाकी तुम्हें पता है ना, जिन बच्चों की पवित्र आत्मा है वो मुझसे बात भी कर पा रहे थे क्लास के बाद, तुम्हारी भी हो जाएंगी। वैसे तुम्हारी हो गई, लगभग सबकी हो चुकी है, ठीक है। तुम्हारी सबकी बातें मुझ तक पहुंच गई और बहुत सारे बच्चों ने मुझे बताया कि सर magnetic effect जो चैप्टर है ना उसमें कुछ चीजें हैं जो हमसे कभी नहीं हो पाती। लिटरली मैं लिख के लाया हूं, मुझे पता है तुम लोगों ने क्या क्या बोली थी। देखो जरा, क्या यही वो चीज है? कुछ बच्चों ने बोला सर हमें ना पता ही नहीं चलता Circular Current Carrying वायर का डायरेक्शन कैसे निकालें। सर थंब रूल लगा लेते हैं पर कभी कभी ना थोड़ा गड़बड़ा जाता है मामला है। और उसके बाद सर सर क्वेश्चन कैसे आते हैं सर? सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये थी बच्चों की कि सर न्यूमेरिकल इसमें आते नहीं, क्वेश्चन पूछेगा कैसे क्वेश्चन वाला ये पूछेगा ऑर्स्टेड साहब के बारे में बताओ, ऐसा तो कुछ नहीं पूछने वाला। सर एक और चीज बता दो सर, सोलेनॉइड की फील्ड डायरेक्शन कैसे निकालें? वो बड़ा बेजीदा सा कॉन्सेप्ट है यार, मतलब वो देखने में बार मैग्नेट लगता है, फील्ड डायरेक्शन कैसे निकालें सर हमें पता ही नहीं चलता, वहां थंब रूल लगाएं या कोई और नया रूल आ गया वो लगाएं। सर फ्लेमिंग बाबा का लेफ्ट हैंड रूल कैसे होगा? सर लेफ्ट हैंड रूल कैसे लगाते हैं सर? सब पता ही नहीं चलता कहां फोर्स लगनी है कंडक्टर पर, कहां नहीं लगनी, फोर्स कंडक्टर भागेगा कहां फोर्स लगने पे ना। और सर एक लास्ट चीज और रहेगी, प्लीज प्लीज सर वो और बता दो, चार्ज घुसा फील्ड में, उसमें कहां फोर्स लगती है, कहां जाएगा वो? तो मुझे पता है ये सारी दुख दुविधाएं तुम्हारी मैं दूर कर दूंगा। magnetic फील्ड चैप्टर पता नहीं, लिटरली मैंने बोर्ड बूस्टर बैच में पढ़ाया था तो बहुत सारे बच्चे थे स्टार्टिंग में जो इस बात से डर रहे थे कि सर हमसे हो ही नहीं पाएगा ये चैप्टर। तो इस वाली क्लास के अंदर आई थिंक मैं तुम्हारी ये सारी दुख दुविधा खत्म कर दूंगा ना। चश्मा निकाल के हम स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। इस चैप्टर के अंदर अच्छा तुम्हें याद होगा लास्ट क्लास में मैंने एक इंपॉर्टेंट बात बताई थी, कुछ 5 पॉइंट्स थे, वो डाउट क्लियर हुए नहीं हुए पहले बताओ। कॉन्फिडेंस आना स्टार्ट हुआ? कॉन्फिडेंस एक तरीके से और आएगा, आज वो वाला पॉइंट भी तुम्हें क्लियर कर दूंगा इस क्लास के अंदर, क्योंकि कुछ बच्चों की प्रिपरेशन कंप्लीट है, अच्छे से सब कुछ आता है, बट स्टिल ऐसा लग रहा है सर, सर ऐसा लग रहा है कि सब भूल गए हैं, कुछ आता ही नहीं, कुछ पढ़ा ही नहीं, दिमाग में डर बना बैठा है। इस डर को कैसे निकालें? क्योंकि एग्जाम में ये डर लेके गए ना तो बेटा नर्वसनेस और अंडर कॉन्फिडेंस की वजह से तुम्हारा आधा पेपर तो गलत हो जाता है, आते हुए भी गलत हो जाता है ना। तो इस चीज को निकालना जरूरी है। चलो बात करेंगे। तो तुम्हें पता है सब बच्चों को, सभी छात्र एवं छात्राओं को एक बात पता है, क्या पता है वो बात? वो बात यह है कि हम सिर्फ ncert की एक्सरसाइज और इंटेक्स्ट सॉल्व नहीं करेंगे, एक एक्स्ट्रा चीज और करते हैं। वो एक्स्ट्रा चीज क्या है जल्दी बोलो?
कौन बोलेंगे बताओ? दो टाइप के तोते हैं, पता है ना तुम्हें? तुम कौन से वाले तोते हो? जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में पहले ही बताओ कि तुम वो वाले तोते बन भी गए हो या फिर अभी दूसरे वाले ही बने पड़े हो, ठीक है? तो शुरुआत करते हैं magnetic effect of electric current. इस चैप्टर के बिल्कुल शुरुआत में हांस क्रिश्चियन साहब ऑरेस्टेड, हांस क्रिश्चियन ऑरेस्टेड। अब मुझे एग्जैक्ट डेट याद नहीं है, आई थिंक 1819 या 1820 थी। इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया। इन्होंने क्या किया भैया, एक वायर से current फ्लो कराया, एक वायर से current फ्लो कराया, बैटरी लगा दो, एक वायर से क्या कराया इन्होंने, current फ्लो, क्या कराया, current फ्लो। और current जैसे ही फ्लो कराया, इसके पास में इन्होंने क्या रख दिया, अच्छा यहाँ पर रेजिस्टेंस ले लो कोई छोटा सा ना, इसके पास में इन्होंने एक magnetic नीडल रख दी, कंपास रख दिया, और इस कंपास में तुरंत डिफ्लेक्शन हुआ। अच्छा पहली बात तो मैं ये ncert की इंटेक्स्ट और ncert की EXERCISE सॉल्विंग क्लास है, बट मेरा मानना यह है कि जब तक तुम ncert, तुम क्वेश्चन कब सॉल्व कर पाओगे, जब तुम्हें कुछ आता होगा। तो पहले वो थोड़ा सा मैं तुम्हें हल्का सा हिंट दूंगा इस चैप्टर में, क्या हल्का सा revision कराऊंगा। ये जो जितने पॉइंट्स मैंने लिखे हैं ये सारे तो मैं अभी पढ़ाने वाला हूं अगले 20 मिनट के अंदर, उसके बाद हमारी ncert EXERCISE शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो जिन बच्चों को लगता है सर हमें revision चेंज नहीं चाहिए, हमारा हो चुका है, आप आगे बढ़ो भैया, तो वो बच्चे बेटा 20 मिनट आगे स्किप करके जल्दी से देखना स्टार्ट कर दो ncert सॉल्यूशन, ठीक है। चलो तो पहले हांस क्रिश्चियन साहब और ने पहले तो ये प्रूव किया कि electric current की वजह से magnetic फील्ड प्रोड्यूस हो सकता है। और इसकी एक पुरानी कहानी, एक शेफर्ड वाली, वो लॉर्ड स्टोन वाली याद होगी। अब हम कहानियों पे नहीं जाएंगे, अब सीधा हम कॉन्सेप्ट पे कॉन्सेप्ट बातें करेंगे, क्योंकि हमारा सिर्फ क्वेश्चन सॉल्विंग क्लास है, है ना। चलो तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट इस चैप्टर के अंदर आता है तुम्हारा स्ट्रेट current Carrying Conductor. कौन सा? स्ट्रेट current Carrying Conductor. अगर इसके अंदर मैं, ये स्ट्रेट current है ध्यान रखना, अगर मैं इस कंडक्टर के अंदर current फ्लो करा दूं, ऐसे मानो ये एक शीट है, पेपर शीट, ये रहा कंडक्टर, ये वायर है, इस वायर में current ऊपर जा रहा है, दिख रही है वायर ऊपर, यहां पे शीट है। अगर मैं ऊपर से लोहे का बारूदा डाल दूं, इसे बोलते हैं आयरन फिलिंग्स डाल दूं, तो वो अपने आप ऐसी शेप बना लेता है, गोल गोल। कैसी? थ्री डी में फील करना, अपने आप ऐसी शेप बना लेता है, ठीक है, अपने आप ऐसी शेप बना लेता है, ठीक। कौन सी? अब ये इसे क्या बोलते हैं? यही तो है तुम्हारी magnetic field lines. In reality these field lines are imaginary. असलियत में यहाँ कोई फील्ड लाइन नहीं है, असलियत में ये इमेजिनरी लाइंस है। इस फॉर्म में वो आयरन का बारूद है ना, अपनी शेप बना लेता। तो हम बोलने लग गए ये है भैया magnetic फील्ड लाइंस की शेप, ऐसे बोलने लग गए। अब यहां पे हमें डायरेक्शन ढूंढनी है, तो यहां पे आते हैं राइट हैंड बाबा, कौन? मैक्सवेल्स बाबा। तो यहां पर राइट हैंड थंब रूल आया। अब राइट हैंड थंब रूल ये एक ऐसा रूल है जो तुम्हें बताएगा magnetic फील्ड लाइंस की डायरेक्शन क्या है। तो चलो सब लोग सीधा हाथ लेके आएंगे अपना, सब लोग सीधा हाथ ले आओ, जल्दी जल्दी जल्दी। थंब को ले जाओ current की डायरेक्शन में, कहां? current की डायरेक्शन में, और अपनी फिंगर्स को कर्ल कर दो। जिस डायरेक्शन में फिंगर कर्ल होंगी, थंब किसकी डायरेक्शन में? current की डायरेक्शन में, ठीक है। जो फिंगर कर्ल होंगी तुम्हारी, फिंगर कर्ल होंगी, उन्हें वो क्या बताएंगी? Magnetic फील्ड लाइंस की डायरेक्शन, magnetic फील्ड की डायरेक्शन बताएंगे। आसान है, आसान है। चलो तो क्या होगी, अगर मैं थंब ऊपर ले जाऊं तो देख रहे हो एंटी क्लॉकवाइज, अरे थंब ऊपर एंटी क्लॉकवाइज करके देखो, एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज पता है तुम्हारे घर में घड़ी होगी, है घड़ी है, घड़ी की सुई जिधर घूमती है वो क्लॉकवाइज, घड़ी की सुई जिधर नहीं घूमती वो एंटी क्लॉकवाइज। थंब ऊपर गया एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन ये आई होगी। सब लोग करके बताओ साथ में। फिर से बोल रहा हूं, कोई बच्चा इस क्लास को मूवी की तरह ना देखे कृपा करके। जैसे एक नोटबुक लो, अब आगे तीन क्लास और ये वाली क्लास के बाद दो क्लास और है, नोटबुक निकाला करो जैसे ही मैं पढ़ाना स्टार्ट करूं। और तुम्हें क्या करना है, जैसे जैसे मैं कोई कॉन्सेप्ट बताऊं वीडियो पॉज करो और उस कॉन्सेप्ट को एक बार याद करने की कोशिश करो। इसे रिकॉलिंग ऑफ कॉन्सेप्ट्स बोलते हैं, एक तरह की टेक्निक भी है जो तुम्हें कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस रिगेन करने में थोड़ा फायदा देती है, ठीक है। इसके बारे में मैं तुम्हें बता दूंगा अभी थोड़ी देर में ना, तो ध्यान से सुनो। जैसे ही मैंने कोई कॉन्सेप्ट लिखाया, वीडियो पॉज, पहले कॉन्सेप्ट खुद लिख लो, फिर टेस्ट, टेस्ट करो कि सर ने जो लिखवाया वही है। बस इस तरह से कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है। कॉन्फिडेंस बहुत मैटर करता है, बताता हूँ। चलो तो ये current की डायरेक्शन अगर ऊपर की तरफ तो फील्ड लाइन से आ गई एंटी क्लॉकवाइज। इसी तरह अगर current नीचे तो, तो फील्ड लाइंस कैसी बनेगी भैया? क्लॉकवाइज। बना के देख लो क्या बनेगी, क्लॉकवाइज। current नीचे क्लॉकवाइज, देखो देखो देख रहे हो ये इधर की तरफ जा रही है। पॉइंट समझ में आ गया। ये था तुम्हारा पहला कॉन्सेप्ट जिसको हम बोलते हैं स्ट्रेट Current Carrying Conductor. इसके बाद सेकंड कॉन्सेप्ट आते हैं सर्कुलर। ये है जो बच्चों को डाउट देता है बहुत ज्यादा, Circular Current Carrying Conductor. ये है जिसने बच्चों की नाक में दम कर रखा है भैया, तो इसकी आज हम इसकी दम को खत्म कर देते हैं। Circular Current Carrying Conductor, सुनना ध्यान से। एक काम करो, ऐसे मानो एक टेबल ले लो, टेबल ले, टेबल मेरे पास लैपटॉप है, एक टेबल लो, तो मैं भी फीलिंग दिला देता हूँ। ये टेबल है, ये टेबल है तुम्हारे पास है ना, इस टेबल पे एक वायर ऐसे रखो, आ जाओ भाई तू भी आ जा, तेरी भी जरूरत है। इस टेबल पे वायर ऐसे लिटा दो, देखो ध्यान से, ये वायर देखो ऐसे लिटा दो, लिटानी है ध्यान से सुनो, लिटानी है, लिटा दो, दिख गई लिटी हुई, ऐसे लिटा दो। अब इस डायग्राम को मैं यहां बनाऊंगा, ये टेबल है, इस वायर को लिटाना है, ऊपर नहीं निकाल रहा मैं, देखो ये नहीं कर रहा मैं, सुनो ये नहीं कर रहा मैं, मैंने लिटाई है सामने, कॉन्सेप्ट समझाने के लिए बता रहा हूं, ठीक है। ये लिटा दो वायर, ये लेटी हुई है, और लिटा के इसे, लिटा के इसे, उठा के इसे और इसे सॉल्व कर डालो। ये वायर लेटी हुई है, देखो ये लेटी, ये लेटी हुई है इस पे, दिख गई, ऐसे टेबल पे लेटी हुई है। और ये जो नीचे जा रही है, देखो नीचे वाला पार्ट, इसे कनेक्ट कर दो, इसे कनेक्ट कर दो इसे बैटरी से, इसे यहां से ले जाके और बैटरी से ऐसे कनेक्ट कर दो, ठीक है, बैटरी से ऐसे कनेक्ट कर दो। ये अलग-अलग तरीके से पढ़ाया जाता है, मैं तुम्हें इमेजिनेशन के तरीके से पढ़ा रहा हूं। क्या current की डायरेक्शन ये होगी? हाँ ना बोलो, क्या current की डायरेक्शन ये है? फुर्ती से बोल दो, फुर्ती से, ये है। अब ये जो लेटी वायर है, ये जो लेटी हुई वायर है, ये जो लेटी हुई देखे इस वाली साइड में देखो current ऊपर है है current ऊपर, इस वाली साइड में। सब फील दिला दूंगा आज तुम्हें पूरी इस कॉन्सेप्ट की। इसमें current ऊपर की तरफ है तो अपना थंब ले जाओ कहां, ऊपर की तरफ। जब तुम थंब ऊपर ले गए तो क्या फील्ड लाइंस ये है? देखो ध्यान से, अगर तुम current ऊपर ले गए तो फील्ड लाइंस ये है, हाँ ना बोलो। क्वेश्चन क्या पूछता है, मैंने क्या बोला इस चैप्टर में ये भी बताऊंगा क्वेश्चन क्या पूछता है। इवन ncert में भी एक ऐसा क्वेश्चन, क्वेश्चन वाला पूछेगा कि ये वायर है पूरी, ये वायर का अंदर वाला पार्ट है और ये बाहर वाला पार्ट है। देखो जहां वायर है इसके अंदर वाला पार्ट तो ये हो गया, इतना पोर्शन अंदर का है और ये बाहर का पार्ट है, ठीक है। क्वेश्चन वाला पूछता है कि बताओ वायर के अंदर फील्ड लाइंस की डायरेक्शन क्या है। क्वेश्चन वाला क्या पूछेगा, बताओ वायर के अंदर फील्ड लाइंस की डायरेक्शन क्या है। तो देखो जैसी तुमने, अरे भैया एक और इंसान चाहिए था मुझे कोई, चलो कोई बात नहीं। current ऊपर देखो, इस वाली current इसकी तरफ है, देखो थंब ले जाओगे, फील्ड लाइन देखो कैसी आ रही है। यानी तुम फील करोगे, कोई से कलर से बनाऊं, ब्लू से, क्या मैं बोल सकता हूँ फील्ड लाइंस कुछ ऐसी यहाँ पे देखो, ऐसी अंदर की तरफ, अरे मेरी उंगली अंदर की तरफ जा रही है ना, देखो अगर मैं ऐसे ले जाऊं तो देखो अंदर अंदर ऐसे देख रहे हो, थंब ऊपर, थंब देखो, थंब थंब इसकी डायरेक्शन में लेके जाओ जूम, तो देखो फील्ड लाइंस कैसी, यानी इधर से आ रही होंगी और अंदर जा रही है, इधर से आ रही होंगी अंदर जा रही है। क्या सही बात है? क्या मैं फील्ड लाइंस की डायरेक्शन ही बोल सकता हूँ? हाँ ना बोलो। ऐसे एक ही लाइन थोड़ा ना फील्ड लाइंस और भी है, ले लो, ये लो, ये लो, देखो तो वायर के अंदर, ये वायर का अंदर वाला पार्ट है, ग्रीन पार्ट के अंदर देखो बस फील्ड लाइंस, और बाहर क्या डायरेक्शन ये होगी? हाँ ना बोलो, तभी तो ऐसे जा रही है। तो मैं बोल सकता हूं इस वाले पोर्शन में फील्ड लाइंस ऐसे और ये अंदर वाले फील्ड लाइंस अंदर, देखो बाहर वाले पार्ट में देखो फील्ड लाइंस की डायरेक्शन ऊपर दिख रही है और इस अंदर वाले पार्ट में ग्रीन के ये इधर। अब आ जाओ इधर की साइड, इधर देखो इसमें भी, इसमें current नीचे, अच्छा current मैंने उल्टा कर दिया इसमें ना, चलो अच्छी बात है मुझे दिख गया, ये हटाओ बेटा, जितनी जान मैं लगा रहा हूं तुम्हें भी उतनी जान लगानी है, बस ध्यान रखना, तुम इसकी आधी भी लगा लोगे ना खत्म। इस वाले पार्ट में आ जाओ, इधर इस वाले पार्ट में, इस वाले पार्ट में आ जाओ भैया, इस वाले पार्ट में current देखो नीचे है, नीचे देखो, इसमें नीचे देखो, तो फील्ड लाइन देखो कैसी है, देख रहे हो, फिर से इस ग्रीन पार्ट के अंदर जा रही है फील्ड लाइन, देखो देखो current देखो अंदर। इससे ज्यादा और डीप में तुम्हें क्या चाहिए और इमेजिनेशन क्या चाहिए। तो फिर से यहाँ पे बनाओ फील्ड लाइंस, इस बार अलग कलर व्हाइट कलर की बना देता हूँ, देख पा रहे हो? हाँ ना बोलो, क्या अंदर फिर से, यानी एक बात समझ में आई, current अगर कौन सी डायरेक्शन है current की, देखो current ग्रीन वाली वायर को देखो ध्यान से, current अगर कहां है, कौन सी डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर current है तो समझ रहे हो फील्ड लाइंस देखो वायर के अंदर है, फील्ड लाइंस देखो ये, और यहां क्या वायर बाहर, और यहां से अंदर।
यहां पे एक बीच में लाइन खींच देना ऐसे, देख पा रहे हो? वायर के अंदर फील्ड लाइंस अंदर की तरफ है, ध्यान रखना, अंदर की तरफ, अगर current क्लॉकवाइज है। अब एक तगड़ी चीज बताता हूं, तुमने पढ़ा भी रखा होगा, चलो वापस बताता हूं। तुमने magnetic फील्ड लाइंस के बारे में एक बात पढ़ी होगी, ये बार मैग्नेट है, नॉर्थ साउथ, बाहर की तरफ फील्ड लाइंस होती है नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन में, बाहर की तरफ कहां होती है? नॉर्थ टू साउथ होती है, पढ़ा हुआ है। एक तगड़ा कॉन्सेप्ट पढ़ाने जा रहा हूं, बहुत बच्चों ने शायद नहीं पढ़ा होगा, जिन्होंने पढ़ा अच्छी बात है। बाहर की तरफ फील्ड लाइंस कैसी होती है? नॉर्थ टू साउथ, लेकिन अंदर मैग्नेट के अंदर डायरेक्शन होती है साउथ टू नॉर्थ। क्या ये वायर एक तरह की मैग्नेट बन गई, एक तरह की मैग्नेट बन गई है ना। तुमने क्लॉक फेस रूल पढ़ा, देखो यहीं से आ गया। अगर मैं बोल दूं किसी साइड में current क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, current कैसा? क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, देखो current clockwise, current clockwise, इसका मतलब फील्ड लाइन देखो इसके अंदर जा रही है ना। क्या ये मैग्नेट बन गया? ग्रीन वाले पार्ट को देखो, अरे ये मैग्नेट है ना, अब ये वाला पार्ट, ये वायर अब मैग्नेट है, ये वायर क्या मैग्नेट, इसमें फील्ड लाइंस कैसे जा रही है अंदर, तो साउथ टू नॉर्थ, यानी ये वाला जो फेस कहलाया, ये जो फेस कहलाया, ये वाला जो फेस कहलाया, इसको हम बोलेंगे साउथ पोल। यानी ये वाला फेस क्या कहलाएगा? South pole. तुमने पढ़ा होगा एक क्लॉक फेस रूल, यानी अगर कभी current तुम्हारा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो ये जो फेस है, अब फेस वाला कॉन्सेप्ट कैसे समझेंगे सर? एक पेपर लो, चलो सब लोग जान लगा देंगे, तुम भी लगा दो। एक पेपर लो, ये रहा पेपर, इस पेपर पर एक सर्कल बनाओ, ऐसे सर्कल बनाओ, जल्दी सर्कल बनाओ, और उस सर्कल में क्या करना, बहुत डार्क लाइन बनाना, ये वाली बहुत डार्क सर्कल बनाओ सब लोग एक पेपर पे, पेपर पे एक सर्कल बनाओ, एक बहुत डार्क लाइन बनाना, ये वाली बना के देखो, ये वाली ऐसे ऐसे बनाओ, ये क्रॉस इस तरफ से ही क्लॉकवाइज दिखेगा, इसे इधर से देखना पेपर को, ये एंटी क्लॉकवाइज दिखेगा। यहां से तो पेपर क्या दिख रहा है? क्लॉकवाइज। पेपर पे जो लाइन बनी है तुमने, इधर से देखोगे तो एंटी क्लॉकवाइज दिखेगा, एंटी क्लॉकवाइज मतलब ऐसा दिखेगा, है ना। इसको बोलते हैं नॉर्थ पोल। यानी सर्कुलर वायर के अंदर नॉर्थ और साउथ कैसे बताओगे? फेस के अकॉर्डिंग। यानी कि अगर current फ्लो हो रहा है क्या क्लॉकवाइज, तो वो वाली जिस तरफ, अगर इधर से तुम्हें देखने पे current क्लॉकवाइज दिख रहा है तो ये वाला फेस साउथ पोल और ये वाला नॉर्थ पोल। अगर current तुम्हें एंटी क्लॉकवाइज दिख रहा है तो ये नॉर्थ पोल, ये साउथ पोल। क्या कॉन्सेप्ट समझ में आ गया? ये वाली फीलिंग आ गई, ये हटाओ रब हो गया ना भैया, ये वाली फीलिंग आ गई, जल्दी बोल दो, जल्दी जल्दी बोलो फुर्ती से। इसे बोलते हैं क्लॉक फेस रूल। क्या बोलते हैं इसे? क्लॉक फेस रूल, ठीक है, ठीक। जिन्होंने बच्चों ने पढ़ा हुआ है बहुत बढ़िया है, वैसे तो मुझे लगता है सबने ही पढ़ा होगा, जो बच्चे स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं उन्होंने सबने पढ़ा होगा, है ना। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं इस चैप्टर में। सिंपल सा तुमसे क्या पूछेगा, बताओ current है क्लॉकवाइज तो बताओ कौन सा फेस है पोल का? साउथ पोल। बताओ current है एंटी क्लॉकवाइज, कौन सा फेस है पोल का? नॉर्थ पोल। खत्म बात, ठीक है। चलो I think last वाली क्लास का जो तुम्हारा रेस्पॉन्स था, मुझे ये तो पता चल गया कि तुम सब बच्चों ने पढ़ रखा है, ये बहुत तगड़ी बात है। लास्ट क्लास का रेस्पॉन्स देख के भी मजा आ गया मेरे अंदर। तुमने देखा डबल एनर्जी इस बार पिछली बार से, क्यों एनर्जी डबल? क्योंकि तुम्हारा रेस्पॉन्स इतना तगड़ा मिला भाई मुझे।
और हाँ कुछ बच्चे मुझसे डाउट पूछ रहे थे बोर्ड बूस्टर वाले भी, बाकी बच्चे भी, कि सर हमें ये बताओ टेंथ के बाद क्या वो सब, तो फ्यूचर का डिस्कशन पता है कब करेंगे, नंबर तगड़े लेके आओ, फेस टू फेस करेंगे ना, तुम्हें सामने बिठा के यार बुला के, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये वाली बात समझ में आ गई, सर्कुलर कैरिंग current. तो यहां पर एक कॉन्सेप्ट बस याद क्या रखा जाएगा, अगर कभी भी किसी सर्कुलर वायर में current है क्लॉकवाइज तो वो वाली साइड कहलाएगी साउथ पोल, और अगर किसी वायर में current है एंटी क्लॉकवाइज तो वो वाली साइड क्या कहलाएगी भैया, current है क्या एंटी क्लॉकवाइज, तो ये वाली साइड क्या कहलाएगी, नॉर्थ पोल। यही कॉन्सेप्ट तुम यूज करोगे सोलेनॉइड के अंदर। आ जाओ सोलेनॉइड। अच्छा, एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताओ हम magnetic फील्ड की स्ट्रेंथ कैसे बढ़ा सकते हैं इस केस में और इस केस में। तो बाय इंक्रीजिंग द current, पहला पॉइंट। अगर तुम current ज्यादा इंक्रीज कर दोगे तो magnetic फील्ड स्ट्रेंथ इंक्रीज हो जाएगी। खैर ये क्वेश्चन तुम्हारे ncert में आगे मैंने करा रखा है, ठीक है, तो इसलिए मैं ये नहीं बता रहा, ये सारी चीज मैंने आगे बता रखी है, ठीक है। अभी तुम आगे ncert के क्वेश्चन देखोगे ना, सॉल्यूशन सब बता रखा है, ठीक है। और कुछ बच्चों को लग रहा होगा सर आप बहुत तेज पढ़ा रहे हो, बेटा सोच ncert के सॉल्यूशन भी कराने, और एक्चुअल में ये वीडियो सिर्फ ncert सॉल्यूशन के लिए, तो तुम थोड़ा स्लो करके पढ़ लेना, ठीक है। चलो हमें कम टाइम में ज्यादा करना है, ठीक है। सौ में से सौ नंबर तभी आ सकते हैं और वही लेके आने हमें, और मैं पूरा लगा दूंगा जान, जितने भी जान लगेगी तुम्हारे सौ नंबर लेके आने में। तो जिस जिसका डर है इस चैप्टर का आज भाग जाएगा। चलो अगला टॉपिक इसके बाद सोलेनॉइड पाते हैं। सोलेनॉइड क्या है बेसिकली? कुछ नहीं, नहीं कुछ तो है, कुछ तो है भैया, कुछ तो है। क्या है वो कुछ बताता हूं, देखना ध्यान से ना। ये ले लो बोतल, ये बोतल ले लेते हैं, पेन को साइड में रख देते हैं। ये एक वायर ले लो, ये भी वायर मेरे हाथ में, ठीक है, इस बांध दो ऐसे, देख पा रहे हैं सब बच्चे, पहले मुझे इतना बताओ, ये बांध दो, ये बांध दिया। अब इसके बीच में सब बोतल को ऐसा मानो बोतल है ही नहीं यहाँ पे, बोतल को हटा दो इसके बीच में से, ऐसे फील करो कि बोतल है ही नहीं इसके बीच में से ना। तो ये जो वायर जिस शेप में तुमने बांधी है, इस शेप को, इस शेप को बोलते हैं सोलेनॉइड। यानी बेसिकली सोलेनॉइड क्या है, ये रहा सोलेनॉइड, ये रहा सोलेनॉइड, ठीक है। अब एक तकड़ी चीज इसमें क्या होगी देखना, ये जो सर्कल है ना, ये सर्कल ये दिख रहा है, ये पहला वाला सर्कल है, दूसरा, तीसरा, ऐसे बहुत सारे सर्कल हो सकते हैं। जितने ज्यादा number of coil, number of turns बोलते हैं इन्हें, उतना ज्यादा magnetic फील्ड अच्छा होता है। अब इससे current फ्लो करा दिया, क्या करा दिया, current फ्लो, बैटरी में ज्वाइन करके इससे current फ्लो करा दिया, ठीक है, current फ्लो करा दिया भैया। तो होगा क्या, current, current, हम्म, यही तो होगा current का, हाँ ना बोलो, यही तो होगा current, ऐसे फ्लो हो जाएगा, current आया, तो देखो ये कुछ ऐसी, अरे ये समझ गए ना क्या चीज है, सोलेनॉइड ये है बेसिकली, ये सोलेनॉइड, ये रहा, एक पार्ट आगे की तरफ, देखो ये रहा, देखो वायर गई, ये रही वायर जा रही है मान लो, है ना, ये।
ये वायर जा रही है, ये देखो वायर जा रही है, देखो ये वायर, इससे current जा रहा है, इसको मैंने बैटरी से जोड़ दिया है, ये रही जा रहा है current. फिर ये वाला पार्ट आ गया, देखो ये वाला पार्ट पीछे चला गया, देखो ये पीछे चला गया ऐसे मान लो, फिर ये आगे। पॉइंट समझ पा रहे हो, ये सोलनोइड है, बस मेरा हाथ हटा दो यहाँ से, मान लो ये सोलनोइड है, क्लियर हो गया। अब इस साइड को देखो, बस इस साइड को ध्यान से, इस वाली साइड को देखेंगे सब बच्चे, बस इस वाली साइड को देखेंगे और कुछ नहीं देखना है ना। इस वाली साइड को देखो, ये क्या तुम्हें ऐसा दिख रहा है current ऐसे फ्लो कर रहा है इसमें? देखो सिर्फ इस वाली साइड को देखो, इधर तो current ऊपर है, यानी मेरे हाथ में जो वायर दिख रही है ना, ऐसे ब्लैक ब्लैक ज्यादा हो गया ना, कोई स्क्रीन दूसरा ले नहीं सकता मैं, अब दिख जाएगा, अब दिख जाएगा, नहीं दिखेगा, मैं पास आ जाता हूँ। ये वाली साइड देखो, ये दिख गई है, ये वाली साइड, ये पूरा दिख रहा है। इसको ऐसे देखो, उस पहले वाले टर्न से देखो, पहले वाले टर्न से, है ना, तो इसमें जो इधर पीछे वाली साइड है मेरे इधर, इसमें current है ऊपर और इसमें देखो current नीचे। तो जब मैं इधर से देखूंगा तो current ऐसा दिख रहा है, ऐसा current इस टाइप का इधर जाता हुआ। क्या ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन है? क्या ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन है? क्या मुझे दिख गया ये वाली साइड इधर ऐसे, ये इसमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में current फ्लो कर रहा है, ऐसे देखना पड़ेगा थ्री में। ये तो तुम्हें सामने से दिख रहा है, तुम्हें सामने से दिखने पे तो ये वायर ऐसे दिख रही है ना सीधी, बस ऐसे दिख रही है सीधी, ये सीधा पार्ट दिख रहा है, पर इन रियलिटी एक सर्कल है ना जो मुझे यहां से दिख पा रहा है, फील कर पा रहे हो, एक सर्कल है ना जो मुझे यहां से दिख रहा है। देखो पॉइंट आ गया समझ में, ये वाला पॉइंट समझ में आ गया। इस सर्कल में पहले वाले में current है क्लॉकवाइज, तो क्या मैं बोल सकता हूँ ये वाला फेस साउथ पोल, इसमें भी क्लॉकवाइज, तो ये भी साउथ पोल, ये भी, यानी इधर का जो फेस है वो साउथ पोल है, जो इधर से देखने पे मुझे दिख रहा है वो साउथ पोल है, तो दूसरी तरफ क्या होगा, नॉर्थ पोल। हाँ ना बोलो, खत्म बस कॉन्सेप्ट, खत्म कॉन्सेप्ट, यही था बस सोलनोइड। अब बस इसमें फील्ड लाइंस ड्रॉ कर दो। मैं इसको दो तरीके से पढ़ा दूं तुम्हें, चलो दो तरीके से पढ़ा देता हूं। एक तरीका और है इसका जानने का, देख रहे हो, एक और तरीका है, ध्यान से देखो, ये साउथ है तो ये क्लियर हो गया, साउथ में अंदर की तरफ magnetic field south to north होता है, लेकिन बाहर की तरफ magnetic field north to south, बाहर की तरफ नॉर्थ टू साउथ होता है, नॉर्थ टू साउथ, बाहर की तरफ नॉर्थ टू साउथ, बाहर की तरफ नॉर्थ टू साउथ। क्या फीलिंग आ गई कॉन्सेप्ट की? बस इतना बता दो मुझे, ये इंपॉर्टेंट है, फीलिंग आना जरूरी है। कैसे हमने क्लॉक फेस रूल को यूज किया है, दिख गया सबको, नॉर्थ टू साउथ। हाँ ना बोलो जल्दी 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 फुर्ती से, है। अब तुम इसे थंब रूल से भी दिखाता हूं, चलो दिखा दूं। ये जो वायर में देखो current का है नीचे की तरफ, नीचे की तरफ current है इस वायर में, तो ये फील्ड लाइंस देखो, current नीचे तो क्या फील्ड लाइंस क्लॉकवाइज, इन फील्ड लाइंस को देखो क्लॉकवाइज है, ग्रीन वाली ये क्लॉकवाइज है, देखो ध्यान से देखो क्लॉकवाइज। ये वाला current देखो जो ऊपर जा रहा है, इसकी वजह से फील्ड वो ऊपर, current कहां है देखो भाई, current कहां है, current ऊपर, current ऊपर, तो क्या field lines anti clockwise, current ऊपर तो क्या फील्ड लाइंस एंटी क्लॉकवाइज, देखो ये एंटी क्लॉकवाइज है। दो तरीके से पढ़ा दिया तुम्हें, खुशोभ अब कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे हैं? सिंपल सा तुमसे पूछेगा व्हाट इज सोलेनॉइड, आगे ncert के सॉल्यूशन में लिखवाया व्हाट इज सोलेनॉइड। सिंपल एक लॉन्ग कॉइल है जिसको टर्न कर दिया, wound in a shape of cylinder और समथिंग लाइक दैट, ठीक है। ये तुम्हारा सोलेनॉइड है। कैसे current इंक्रीज कर सकते हो? By increasing number of turns, पहली चीज नंबर ऑफ टर्न्स इंक्रीज करके, पहला पॉइंट। दूसरा बाय इंक्रीजिंग current. समझ गए बात? आसान है, खुश हो? चलो भैया अगला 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 आगे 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 बढ़ते हैं। इसके बाद तुम्हारा क्या, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल। सब बच्चों को ये तो पूछना है, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल क्या है। चलो एक क्वेश्चन के साथ बताता हूँ। लेफ्ट हैंड रूल एक क्वेश्चन के साथ बता रहा हूँ भैया ना। वो क्वेश्चन क्या है तुम्हारा, ऐसे मान लो तुम ऐसे बैठे हो, ठीक है, तुम बैठे हो, फील करो सब लोग अपने रूम में बैठे हैं, दीवार से ऐसे लगा के, दीवार से ऐसे लगा के बैठे हो तुम, ठीक है। पीछे से ना एक अल्फा पार्टिकल निकला, कहां से निकला? पीछे से। डायरेक्शन लिख लो सब लोग, राइट, सुन लो सब लोग, राइट हैंड मतलब एग्जाम में यही यूज करना, कुछ दिक्कत नहीं होगी। राइट हैंड मतलब ईस्ट, लेफ्ट हैंड मतलब वेस्ट, लेफ्ट हैंड मतलब वेस्ट, और फ्रंट तुम्हारे सामने, फ्रंट मतलब चेस्ट फ्रंट लिख देता हूं, चेस्ट फ्रंट मतलब जिसने ये कॉन्सेप्ट यूज कर लिया उसका कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा। चेस्ट फ्रंट मतलब नॉर्थ, बैक तुम्हारी बैक पीछे का, बैक मतलब साउथ, और अपवर्ड और डाउनवर्ड तो होता ही है, ठीक है। चलो कहां से निकला अल्फा पार्टिकल? पीछे से निकला, आगे गया, यानी कि अल्फा पार्टिकल बैक से निकला फ्रंट में गया, यानी अल्फा पार्टिकल कहां जा रहा है? अल्फा पार्टिकल कहां जा रहा है भैया? अल्फा पार्टिकल नॉर्थ डायरेक्शन में जा रहा है, सही बात। अल्फा पार्टिकल मतलब हीलियम का न्यूक्लियस, अल्फा पार्टिकल होता है बेटा हीलियम का न्यूक्लियस, जिसको नहीं पता आगे अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, करूंगा मतलब, है ना, आगे अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। हीलियम का न्यूक्लियस ये पॉजिटिवली चार्ज होता है, क्या होता है? पॉजिटिवली चार्ज। जिस डायरेक्शन में पॉजिटिव चार्ज आएगा current हमेशा वही होगा, ठीक है। तो current की डायरेक्शन ये बोल सकता हूं, current कौन सी डायरेक्शन में? नॉर्थ डायरेक्शन में, current है नॉर्थ डायरेक्शन में। मैंने बोला magnetic फील्ड ले लो, magnetic फील्ड ले लो ईस्ट डायरेक्शन में, तो बताओ फोर्स कौन सी डायरेक्शन में होगी? तो फ्लेमिंग बाबा का जो लेफ्ट हैंड रूल है, समझो क्या होता है। सब लोग अपना सीधा हाथ की मुट्ठी पूरी बंद कर लो, थंब निकालो पहले, ठीक है, अपनी पहली फिंगर निकालो, फोर फिंगर, थंब मतलब फोर्स, एफ, बी मतलब magnetic फील्ड, सी मतलब current, सामने कर दो। अच्छा, कुछ बच्चों को ऐसा तो नहीं लग रहा ना मैं जल्दी जल्दी पढ़ा रहा हूं, बेटा ये एक्चुअल में पढ़ाने वाली क्लास थी ही नहीं, लेकिन मैंने ये जो हमारी जो सीरीज स्टार्ट हुई है ncert सीरीज, इसके अंदर हमें सिर्फ ncert के इंटेक्स्ट और सॉल्यूशन कराने हैं, बट मुझे ऐसा लगा कि कहीं ना कहीं बच्चों को ना एक revision छोटा सा मिल जाएगा ना एग्जाम से पहले, तो उन्हें ncert की इंटेक्स्ट करने में और ज्यादा हेल्प होगी। बस मेरा ये मानना है ना। कुछ बच्चों को लग सकता है सर, सर तो बहुत शॉर्टकट में पढ़ा रहे हैं, ये पढ़ाने वाली क्लास ही नहीं थी, है ना। तो बस मैं तुम्हारे लिए इसलिए कर रहा हूँ कि सो दैट तुम्हें हल्की सी भी दिक्कत ना आए यार, है ना। चलो ये वाला हो गया। अब एक बार एफ फोर्स बी, बहुत सारे तरीके से याद करने के ना, F force B magnetic field I current, F B I, ठीक।
मैंने current कहां बोला? नॉर्थ डायरेक्शन में, बैक से फ्रंट, नॉर्थ डायरेक्शन में current. ये लो current ले लो, current देखिए, देखो current, current. Magnetic फील्ड कहां बोल रहा हूं मैं? Magnetic फील्ड कहां बोल रहा हूं? ईस्ट डायरेक्शन, तुम्हारे राइट हैंड की तरफ। तुम भी यही करना, तुम ये मत सोचना सर आपका तो लेफ्ट हमारा राइट है, ये मत सोचना, तुम अपने अकॉर्डिंग करो। Current तुम्हारी बैक से फ्रंट की तरफ, magnetic फील्ड ईस्ट की तरफ। थंब सबका नीचे आ रहा है क्या? फोर्स आ रही है डाउनवर्ड्स, क्या फोर्स डाउनवर्ड्स आ गई? फोर्स आ गई डाउनवर्ड्स। के बात समझ में आई? बस मुझे इतना बता दो, फोर्स डाउनवर्ड्स। एक और क्वेश्चन कराऊंगा, टेंशन मत लो। एक और क्वेश्चन चलो इसका कराता हूं, वैसे क्वेश्चन आगे भी होंगे, ये क्वेश्चन यहां समझा दिया कॉन्सेप्ट। ये था तुम्हारा Fleming's Left Hand Rule, ठीक है। अब यही कॉन्सेप्ट तुम्हें कहां यूज करना है? Force on a conductor placed in a magnetic field, in a magnetic field, in a magnetic field, ठीक है। अगर तुमने कोई कंडक्टर रख दिया, कहां रख दिया भैया? कहां? Magnetic फील्ड में कंडक्टर। इसका एक एक्सपेरिमेंट भी है तुम्हारी बुक में ना, तो बस इतना याद रखना, लेट्स से कंडक्टर की लेंथ है मान लो एल, लेंथ एल, जितना ज्यादा बड़ा कंडक्टर होगा, जितना ज्यादा, यानी फोर्स लगेगी इस कंडक्टर पे, मान लो magnetic फील्ड है, यहां पे क्या है, हॉर्सशू मैग्नेट है मान लो, नॉर्थ साउथ, जितना फोर्स लगेगी इसके ऊपर, फोर्स लगेगी तो हिलेगा डुलेगा, है ना, तो फोर्स उतनी ज्यादा होगी जितना लेंथ ऑफ कंडक्टर ज्यादा होगी, पहला पॉइंट। फोर्स उतनी ज्यादा होगी जितना ये फील्ड होगा, magnetic फील्ड जितना ज्यादा होगा, magnetic फील्ड को बी से डिनोट कर देते हैं ना, magnetic फील्ड। फोर्स उतनी ज्यादा होगी जितना इसमें current फ्लो करेगा, इसमें current भी फ्लो कराएंगे अभी हम, जितना ज्यादा इसमें current होगा। तो ये बात याद रखना, क्वेश्चन ncert के अंदर है। फोर्स उस कंडक्टर पर उतनी ज्यादा जितना ज्यादा magnetic फील्ड, उतनी ज्यादा जितना बड़ा कंडक्टर, उतनी ज्यादा जितना ज्यादा current, ठीक है। और इसी में हम वापस से यूज करेंगे अपना लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग्स रूल इसके ऊपर फोर्स निकालने के लिए, ठीक है। इसके कुछ क्वेश्चंस ncert में है तो वो मैंने करा ही दूंगा मैं आगे, ठीक है। तो आई थिंक यही है तुम्हारे चैप्टर में जो बेसिक बेसिक बातें हैं, फ्यूज वगैरह वो तुम्हारे सब ncert में आएंगे, फ्यूज है ना, ये सब तुम्हारे ncert के सॉल्यूशन में पीछे मैं करा दूंगा, है ना, फ्यूज ओवरलोडिंग ये सब करा दूंगा। तो बस मुझे बताओ, एक बेसिक जो Introduction था, जो बेसिक आइडिया था चैप्टर का, वापस से याद हुआ? एक ट्रिक बताने जा रहा हूं सबको, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ट्रिक होता क्या है ना, एक चीज होती है मृग तृष्णा, पता है तुम्हें मृग तृष्णा क्या होती है? मृग तृष्णा को बोलते हैं बेटा मिराज। मिराज मतलब धोखा, मतलब धोखा। हिरण के ना डियर की यहां पे कुछ होता है, अब मुझे एग्जैक्टली नहीं पता क्या होता है, उसके यहाँ पे ना स्मेल आती है एक, तो वो पूरी जिंदगी भर ऐसे स्मेल ढूंढता रहता है और सोचता रहता है कहाँ है वो स्मेल। यानी कि ये मैं क्यों बता रहा हूं, तुम बच्चे कॉन्फिडेंस इधर उधर ढूंढते रहते हो, सर कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, सर मोटिवेशन नहीं फील हो रही। वो कॉन्फिडेंस और मोटिवेशन तुम्हारे अंदर ही है, वो तुम ही अपने अंदर से निकाल सकते हो। कैसे? अगर तुम्हारा सिलेबस कंप्लीट हो गया, रिवाइज करो, पहला काम। रिवाइज करने के बाद उसके ऊपर न्यूमेरिकल लगाओ, पीवाईक्यूज लगाओ, उसके बाद प्रॉपर सैंपल पेपर बैठ के सॉल्व करो, ठीक है। और यही प्रोसेस वापस से रिपीट करो, repeat this process again and again, ठीक है। यहीं से तुम्हें कॉन्फिडेंस आ जाएगा, तो कहीं और ढूंढने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। चलो अब शुरुआत करते हैं एक एक क्वेश्चन करके।
तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ भाई। लगभग तुम्हें सब तो पढ़ा दिया, अब तुम देखना सिर्फ क्वेश्चन तुम्हें देखने और चुटकियों में सॉल्व होंगे, है ना, और तुम्हें आंसर बनाने सीखने साथ में वो इंपॉर्टेंट है। आंसर रटना मत, कितने आंसर कितने फॉर्मूला रट लोगे भैया, हैं? एट द एंड सीखना पड़ेगा ना, सीख लोगे तो तुम्हारा सारा काम आसान है। फॉर एग्जाम्पल अगर तुम्हें कोई चीज समझ में, पूरा एक चैप्टर समझ में आ गया, उसके बारे में समरी लिखना बहुत आसान है कि उस पूरे चैप्टर को रट सकते हो, नहीं हो पाता। ये चैप्टर सबकी नाक में दम करके रखता है, सबसे आसान चैप्टर होने के बावजूद। क्यों सबसे आसान? इससे कोई न्यूमेरिकल नहीं आता, कोई न्यूमेरिकल नहीं है। न्यूमेरिकल तुम्हारे ट्वेल्थ क्लास में आएंगे, फिर भी ये चैप्टर सबको ऐसा लगता है यार कुछ अजीब सा लग रहा है, कुछ तो हार्ड है, ठीक है। तो जिन्होंने एक revision कर लिया, अब उसके बाद ये क्वेश्चंस करेंगे। उसके बाद तुम्हें पता है लास्ट क्लास में जो तुम्हें बताया था पांच पॉइंटर्स लिखवाए थे, याद है? ncert जो पहली वाली क्लास है इलेक्ट्रिसिटी वाली में पांच पॉइंटर्स, वो टिक होते जाएंगे, देखते जाना अभी। अच्छा, जो बच्चे नए हैं, जो पहली बार आए हैं, वेलकम टू दिस चैनल। मैं वापस से बोल देता हूं अपना introduction. So my name is Akshay Tyagi. तो पढ़ाई शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। कह रहा why does a compass needle get deflected when brought near a bar magnet? Bar magnet ये लो, ये क्या वही है ऑर्स्टेड साहब का एक्सपेरिमेंट तो है, और क्या है ये? ऑर्स्टेड साहब का एक्सपेरिमेंट ही तो है। ऑर्स्टेड साहब ने क्या बोला था? उन्होंने बोला था एक वायर से current फ्लो कराओ, current फ्लो कराओ और पास में एक मैग्नेट ला के रख दो, ठीक है, एक मैग्नेट ला के रख दो, ठीक है, मैग सॉरी मैग्नेट नहीं, कंपास ला के रख दो, कंपास नीडल ला के रख दो। कंपास नीडल भी एक तरह की छोटी सी मैग्नेट ही होती है, है ना। आज पहले हम इसको लोड स्टोन से बनाते थे, आजकल हमने क्या किया, आयरन वगैरह से बनाना स्टार्ट कर दिया और लोड स्टोन से ऐसे हैमर करो और वो बन जाती है टेम्परेचर, एक मैग्नेट बन जाती है ना। ये खैर मैंने स्टार्टिंग बता दिया। ये नीडल रखी है मान लो, ये वाली साइड नॉर्थ बताती है और ये साइड साउथ बताती है। जैसे ही तुम current फ्लो कराते हो यहाँ पे एक magnetic फील्ड बनता है, पता है, magnetic फील्ड बनता है। क्या उस magnetic फील्ड लाइंस की एक फोर्स इसके ऊपर लगी? फोर्स लगी तो डिफ्लेक्ट होती है तुमसे, है ना। क्या magnetic फील्ड वाली फोर्स लगी है? अब बस current की जगह क्वेश्चन वाले ने क्या बोला है, एक बार मैग्नेट रख दो, है ना, एक बार मैग्नेट, और यहां पर रख दो कंपास, कहीं भी रख दो, यहां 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 रख दो, जहां तुम्हें रखना है कहीं भी रख दो, कहीं भी तुम रखोगे इसके आसपास, क्योंकि बार मैग्नेट की फील्ड लाइंस होंगी यहां आसपास, यहां बना देता हूं, ये रही बार मैग्नेट की फील्ड लाइंस, पता है सबको बार मैग्नेट की फील्ड लाइंस भैया सबको पता है, क्लोज लूप बनाती है, ध्यान रखना ये बात इंपॉर्टेंट है, क्लोज लूप बनाती है। बाहर नॉर्थ टू साउथ होती है फील्ड लाइंस की डायरेक्शन, और अंदर भैया, अंदर भैया, अंदर साउथ टू नॉर्थ, ये सोलनॉइड के अंदर हम पढ़ते हैं ना। चलो, तो जहां अगर तुम कहीं भी आसपास में कहीं भी कंपास रखोगे, सोचो मैं यहां रख दूं, यहां रख दूं, क्या फील्ड लाइंस उसके ऊपर फोर्स लगाएंगी धक्का, तो क्या वो डिफ्लेक्ट होगी? When why does a compass needle get deflected when brought near a bar magnet? तो इसको बनाने का तरीका क्या है सॉल्यूशन को? Compass needle itself a small magnet, self a small magnet, if we put it near a bar magnet, because of the field lines of bar magnet it gets deflected, है ना, because of the that force. अब इसको लिखना कैसे, मैंने तुम्हें एक तरह से बता दिया, बनाना कैसे वो मैंने बता दिया। अब इसका प्रॉपर आंसर भी मैंने लिख के मैं ये करके लाया हूं तुम्हारे लिए, देख लो। The compass needle is a small magnet. When the compass needle is brought close to the bar magnet, the magnetic field lines of the compass needle interact with the magnetic field lines of the bar magnet, which causes the compass needle to deflect.
खुद बना के लिखना। लेकिन देखो ये बुकिश लैंग्वेज सिर्फ उन बच्चों के लिए जिन्होंने पूरे साल कुछ पढ़ाई नहीं की। ऑब्वियसली बात है अब उनके पास चारा नहीं बचा, पर फिर भी मैं देखो ट्राई कर रहा हूं कि वो बच्चे भी समझ के ही लिखे आंसर। समझ के लिख डालोगे ना तो कोई जरूरत नहीं पड़ेगी फिर एक्स्ट्रा सोचने की, है ना। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला छोटा सा क्वेश्चन क्या है, कह रहा है draw magnetic field lines around a bar magnet. अभी तो बनाई मैंने, दोबारा बना देता हूं। नॉर्थ साउथ, सुंदर सुंदर सी बार मैग्नेट की लाइन बना दो भैया, बना सकते हो, देख लो, सुंदर सी बनाना भाई, देखो देखो, ठीक है, और यहां से ऐसे निकाल दो, ये बहुत इन्फिनाइट वाली दूर वाली है ना, ठीक है, ऐसी बनानी है भी सबको एग्जाम में, ठीक है। तो देखो लाइन, ये एरोज बनाने मत भूलना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये एरोज क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि magnetic फील्ड लाइंस नॉर्थ से निकल रही हैं, है ना, और साउथ में एंटर कर रही हैं। इसके ऊपर ही क्वेश्चन आ जाता है, सिर्फ फील्ड लाइन दे देगा, पूछेगा बताओ कौन सी डायरेक्शन है ये, नॉर्थ है साउथ है। सुंदर सा डायग्राम दिख गया, बार मैग्नेट कह रहा हूं, magnetic फील्ड लाइंस। अगले क्वेश्चन पे चले, कितने छोटे छोटे प्यारे से क्वेश्चन इस चैप्टर के यार। List the properties of magnetic field lines. पहली पहली प्रॉपर्टी बताओ भाई क्या होती है। सबसे पहले बार मैग्नेट की या मैग्नेट की फील्ड लाइंस की प्रॉपर्टी क्या होती है भैया? Always form closed loops, closed loops. Although ये वाला प्रॉपर्टी तुमसे टेंथ में पूछता नहीं है, लेकिन मैंने ट्वेल्थ वाली चीजें बता दी, तो इसे एग्जाम में लिखो मत लिखो गलत नहीं होगा, ठीक है। दूसरा, near the poles, near the poles क्या होती है भैया? नियर द पोल्स बताओ। Strength of magnetic field, strength of magnetic field, magnetic field line is strong as, as क्यों? As there are more number of, there are more number of field lines. जहां जितनी ज्यादा फील्ड लाइंस उतना ज्यादा magnetic field strong. Two field lines, field lines never intersect each other, ध्यान रखना, never intersect each other, never intersect each other. वैसे तो तीन ही प्रॉपर्टी काफी है, और ये क्यों इंटरसेक्ट नहीं करती इससे रिलेटेड अगला क्वेश्चन आएगा, अगला क्वेश्चन इससे रिलेटेड है तो वहीं लिखवा दूंगा। Two field lines never intersect each other, ठीक है। Direction of field lines, direction of field lines, direction of field lines outside the magnet, outside the magnet is from north pole to south pole, is from north pole to भैया साउथ पोल। क्विक revision के बाद सब आसान लगता है ना, सब आसान लगता है ना। कर लो, स्क्रीन, लिख लो भैया, स्क्रीनशॉट ले लो। वन टू थ्री एंड गो। अगला क्वेश्चन कितना आसान चैप्टर है। Why don't two magnetic field lines intersect each other? समझते हैं। तुम्हें पता है, ये मान लो मैग्नेट है, ये एक फील्ड लाइन है। सोचो अगर मैं एक magnetic कंपास यहां रख दूं, इस जगह, कहां रख दूं, यहां, तो उसके अंदर तुम्हें पता है ये एरो, ये बताता है नॉर्थ, ये बताता है साउथ, ठीक है। अगर मैं यहां एरो लिखूंगा इसका बीच में ना, ये एरो, तुम पॉइंट समझना, पॉइंट समझना एक इंपॉर्टेंट, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, तो नॉर्थ से नॉर्थ वाला रिपेल होगा तो ये देखो एरो इधर आएगा, और साउथ अट्रैक्ट होगा तो इधर आएगा। यानी हर एक पॉइंट क्या बताता है, direction of field line, field line की डायरेक्शन, मतलब कि अगर मैं यहां पर कोई magnetic सब्सटेंस रख दूं तो उस पर किस डायरेक्शन में फोर्स लगेगी वो बताता है। अब मैं यहां सीधा जा रहा हूं, एक आदमी, एक बॉक्स है सीधा, मैंने इसे आगे धक्का दे दिया, धक्का दे दिया, सीधा सीधा धक्का दे दिया, तो एक ही डायरेक्शन तो होगी इसकी फोर्स लगाने की। ऐसा थोड़ी ना कि मैं यहां और यहां दोनों तरफ फोर्स लगा पा रहा हूं। पॉइंट समझो मेरा, किसी एक पॉइंट की, मान लो तुमने एक बॉल फेंकी, बॉल फेंकी सामने, ये बॉल फेंक रहे हो, तो इस बॉल की डायरेक्शन देख पा रहे हो तुम? हाँ ना बोलो। ये किसी एक ही डायरेक्शन में तो जा सकती है, दो डायरेक्शन में पॉसिबल थोड़ा ना इसका जाना। यानी कि अगर तुम कहीं भी कोई पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करोगे, मैथ का, मैथ्स की टर्म टेंजेंट, टेंजेंट क्या होती है, सर्कल है सर्कल, लिखवा भी दूंगा आंसर, टेंशन मत लो। इस सर्कल के किसी भी एक एक्सटर्नल पॉइंट पे तुम एक लाइन ड्रॉ करो जो इस पॉइंट को एक जगह से छू के जाती है, इस, इसको बोलते हैं टेंजेंट। तो टेंजेंट बेसिकली क्या करती है, किसी भी एक पॉइंट की डायरेक्शन प्रोवाइड करती है, डायरेक्शन बताती है कि इस पॉइंट की कौन सी डायरेक्शन है। अगर सोचो ये, ये भी, ये पॉइंट इस डायरेक्शन, ये वाला पॉइंट ये डायरेक्शन बता रहा है, ठीक है, ये वाला पॉइंट ये डायरेक्शन बता रहा है, तो हर एक पॉइंट डायरेक्शन बता रहा है। अगर तुमने कभी दो फील्ड लाइंस को, जैसे मान लो एक ये और मान लो एक ये, इनको इंटरसेक्ट करा दिया, तो देखो ग्रीन वाले पे टेंजेंट अगर तुम इस पॉइंट पे ड्रॉ करोगे तो ग्रीन वाले की टेंजेंट ये एक डायरेक्शन, डायरेक्शन वन, लेकिन येलो वाले की डायरेक्शन देखो, येलो वाले की डायरेक्शन देखो, क्या वो इधर जा रहा है, तो ये पॉइंट पे डायरेक्शन ये, क्या एक ही पॉइंट की मैंने दो डायरेक्शन डिफाइन कर दी, विच इज नॉट पॉसिबल। तो याद रखना हमेशा, किसी भी एक पॉइंट की दो डायरेक्शन पॉसिबल ही नहीं है, तो कैसे ये दो इंटरसेक्ट कर सकती हैं आपस में? इंटरसेक्ट कर रही है मतलब डायरेक्शन दो है, तो इसी चीज को कैसे लिखोगे? If two magnetic field lines intersect, बिल्कुल सही बात जो मैंने बोली, then at the point of intersection the compass needle shows two different direction, which is not possible. क्या एक ही पॉइंट पे दो डायरेक्शन हो सकती है, नॉर्थ भी साउथ भी एक ही तरफ हो जाएंगी, क्या पॉसिबल है? कंपास नीडल मैंने यहां रख दी, क्या कंपास नीडल एक ही तरफ तो डायरेक्शन दिखा सकती है? ऐसे थोड़ा ना इसके दो हिस्से स्प्लिट होंगे अपने आप और दो जगह दिखाने लग जाएगा, नहीं, which is not possible, hence they do not intersect with each other. आसान। इस चैप्टर को क्यों हार्ड बोलते हो भैया, कितना आसान तो चैप्टर है। सैंपल पेपर सॉल्व कराया तो उसमें तो और भी बच्चों वाले क्वेश्चन थे, कर लिया ना सैंपल पेपर सॉल्व सबने। चलो अगला क्वेश्चन, यहां दो पार्ट इस क्वेश्चन के, एक पार्ट ये रहा, एक पार्ट ये रहा, दो पार्ट है। पहला है consider a circular loop of wire lying in the plane of a table, ठीक है, lying in the plane of a table. सुनना ध्यान से क्या हुआ है।
अगर ये टेबल है ना तो इस पे ऐसे पड़ी है, ऊपर की तरफ नहीं है, सर्कुलर ऐसे नहीं है, इस पे पड़ी है टेबल पे, ये टेबल इस पे पड़ी है सर्कुलर वायर। पॉइंट समझ गए? चलो, यानी कि जैसे हम पुराने डायग्राम बनाते थे तो तुम्हारी बुक में भी है, मैंने एक क्वेश्चन में आगे बनवाऊंगा, हम वायर को ऐसे बनाते थे, ये वायर ऐसे करा, ऐसे नहीं है, वायर कैसी पड़ी है टेबल पे, टेबल पे पड़ी है, है ये रही, टेबल पे लेटी हुई है वायर। पॉइंट समझ गए? अगर मैं टेबल हूं तो मेरे पे वायर ऐसे पड़ी है, समझ गए? टेर हाँ पड़ी है, ठीक। कह रहा आगे क्या, let the current pass through the loop clockwise. उस लूप के अंदर current कैसे पास करा दो, क्लॉकवाइज। देखो जरा, ये रही टेबल, ठीक है, इस टेबल पे यहां लूप को ऐसे रखो, पढ़िए, ध्यान रखना ऊपर नहीं है, थ्री डी में नहीं है, ऊपर नहीं है, इसके ऊपर ऐसे लेटी है टेबल के ऊपर, ठीक है। current पास करा दो क्लॉकवाइज, सही बात है, क्लॉकवाइज देख लो, और नीचे यहां पे नीचे वायर और यहां पे निकाल दो, यहां पे बैटरी लगा दो, सही बात, ये रहा क्लॉकवाइज current है। अब सिर्फ इस वाले पार्ट को देखो, सिर्फ इस वाले पार्ट को, इस वाले पार्ट को देखो, अगर वायर ऐसे लेटी है तो क्या magnetic फील्ड है? देखो ध्यान से, अगर कोई स्ट्रेट वायर ऐसे, स्ट्रेट वायर पर current कैसा होता है, सर्कुलर, तो ऐसा होगा, थ्री डी में फील कर सकते हो, थ्री डी में फील कर सकते हो, तो क्या मैं बोल दूं ऐसा होगा, ऐसा नीचे की तरफ है, ऐसे सर्कुलर पॉइंट, अरे ये देखो ये वायर है, ऐसा होगा magnetic फील्ड, ऐसे देखो ये सीधी वायर है, इस पर magnetic फील्ड ऐसा होगा गोल। जब ये लेटी है वायर, मैंने नीचे लिटा रखी टेबल पे, तो magnetic फील्ड ऐसा होगा, ऐसे फील कर पा रहे हो, और नीचे की तरफ ऐसे एक सर्कुलर पॉइंट में, अरे सर्कुलर वायर पे, स्ट्रेट वायर पे ऐसी तो होता है, स्ट्रेट वायर उसके ऐसा होता है ना, ये वो कर दूं, हाँ ना बोलो, और ये नीचे की तरफ भी होगा, वो मैं दिखा नहीं सकता। सेम एक और लाइन ले लो, सेम एक और लाइन ले लो, ऐसे कॉन्सेंट्रिक सर्कल बनते हैं, याद हो तो तुम्हें। थ्री डी में देखो अब फील आ रही है ना, थ्री डी की आ रही है, सेम इधर भी ऐसी होगा, देख रहे हो। यहाँ पे current की डायरेक्शन क्या भैया, इसे सही से बना देते हैं, यहाँ current की डायरेक्शन क्या है, ये रही, तो इधर भी बनाओ magnetic फील्ड लाइंस बना देते हैं, चलो ग्रीन कलर से, यहाँ पे भी ऐसी कुछ होगा थ्री डी में, समझ पा रहे हो? पहले ही बताओ, आसान है, और बीच में कुछ ऐसा होगा, थ्री डी में फील हो गया, मेरा काम है तुम्हें फील दिलाना, ठीक है। देखो ये कुछ दिखाई दे रहा है, कितना प्यारा डायग्राम लग रहा है यार, और यहाँ पे ऐसे नीचे है ना, नीचे की तरफ, ठीक। अब एक बात देखो इसे, इसने कहा इस क्वेश्चन में तुम लोग मुझे बताओ, क्या बताओ, apply the right hand thumb rule to find out the direction of magnetic field inside and outside the loop. यह है लूप, येलो पार्ट देखो लूप है, लूप के अंदर ये वाली ग्रीन वाला पार्ट है, लूप के अंदर कौन सा ये वाला पार्ट देखो ये रहा, ये लूप के अंदर है इतना पार्ट, और ये लूप के बाहर है। ये देखो इस येलो को देखो, येलो के बाहर लूप का बाहर है, ये लूप के अंदर का, ये रही लूप के अंदर का, लूप के बाहर का। फील आ रही है पूरी, आती रहनी चाहिए। कह रहा दोनों साइड magnetic फील्ड लाइंस की डायरेक्शन बताओ। चलो यहां देखते हैं, वायर लेटी है, current थंब ऊपर, क्या फील्ड लाइंस देख रहे हो डायरेक्शन?
देख रहे हो लेटी है, क्या फील्ड लाइंस की डायरेक्शन ये है? हाँ ना बोलो, ऐसे बताओ बताओ जल्दी, सोच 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 के समझ सको, जल्दी जल्दी बोलो, बताओ। क्या मैं अगर current ऐसे ले लूं, क्या वायर देखो मैग्नेट, अरे ये लेटी है ना वायर, ये वाली वायर लेटी है ऐसे, हम्म, और current का देखो ऐसे, थंब देखो, थंब मेरा अंदर, तो देखो magnetic फील्ड लाइंस ये, यानी ये, यानी इस जगह पे magnetic फील्ड लाइन, लूप के अंदर की बात कर रहा हूं मैं, क्या लूप के अंदर की magnetic फील्ड लाइंस की डायरेक्शन ये, तो लूप के बाहर ऑपोजिट, हाँ ना बोलो। ये समझ डाला तो लाइफ झींगा लाला, पता भी है, याद दिलाता हूं। स्ट्रेट कंडक्टर में अगर current ऐसा होगा ऊपर की तरफ तो क्या फील्ड लाइंस ये होंगी? सॉरी ये तो उल्टा हो गया ना, ये उल्टा दे दिया मैंने। अगर current तुम्हारा सामने की तरफ है, ये लगाओ तो देखो फील्ड लाइंस अंदर जा रही है, यहां से अंदर जा रही है, हाँ ना बोलो, अंदर जा रही है, फील कर पा रहे हो, थ्री डी में फील कर पा रहे हो, देख लो भैया, ठीक है। तो देख लो वही हुआ, वही हुआ, current ऊपर, current ऊपर, टेबल लेटी, current ऊपर, फील्ड लाइंस ऐसे, ये लेटी है, वो स्ट्रेट वायर दिखाई थी मैंने, तो दोनों में हल्का सा डिफरेंस है, ध्यान रखना, कुछ बच्चे गलती कर देंगे। इस क्वेश्चन में बकायदा तुम्हें क्या दिया है कि lying in the plane of table, इससे बहुत सारी चीजें चेंज हो जाती है। लाइंग मतलब लेटी है, अब तुम्हें इमेजिन करना पड़ेगा, तुम्हें एक टेबल जैसी कुछ चीज लेनी पड़ेगी, उस पर वायर को ऐसे लिटाना पड़ेगा, उसमें current देखो ऐसे जा रहा है, क्लॉकवाइज है ना, तो ऐसे, तो देखो फील्ड लाइंस अंदर, यानी लूप इधर, ये पार्ट लूप का हो गया, ये पार्ट लूप का, ये देखो current, देखो ये लूप, ये लूप है, current जा रही है, तो ये अंदर वाला पार्ट है लूप का, ये बाहर वाला पार्ट है, ऐसा मान लो। तो अंदर वाले पार्ट में देखो current ऊपर ले जाओ तो देखो तो इसके अंदर घुस रही है, इधर से आ जाओ, current नीचे लो, नीचे current नीचे लो। अब इस वाली लूप में current कहाँ है, तुम्हारी तरफ ऐसे बाहर, तो थम ले जाओ तो देखो magnetic फील्ड लाइन। अब इस वाले पार्ट में नीचे, और बताओ और कितनी फीलिंग चाहिए, क्लियर हो गया। अब इसे दिखा भी देता हूं मैं तुम्हें, ध्यान से देख लो ये टेबल, और थ्री डी में फील आ गई, लो मैंने तो दिलाई दी, अभी देख लो लि-, लिटाई हुई दिख गई, और देख रहे हो फील कर पा रहे हो, अब दोनों तरीके से बता दी। और बताओ अब चैप्टर आसान लग रहा है भैया, इसलिए बोलते हैं revision करते रहो, क्वेश्चन लगाते रहो, काम खत्म, ठीक है। तो देख लो, तो यानी बोल सकता हूं inside the loop, inside the loop, loop के अंदर, ये अंदर वाला पार्ट है, देखो ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट अंदर का ना, magnetic field lines downward, outside the loop field lines upwards. Clear हो गया, देख लो सेम बताया, प्यारा सा डायग्राम बना दिया, देख लो भैया, ठीक, ये current की डायरेक्शन है, ये current, ठीक है। चलो अगला पार्ट कह रहा magnetic field lines in a given region is uniform. कह रहा कोई ऐसा एग्जांपल दो, magnetic field line in a given region is uniform, draw a diagram to represent it. Magnetic field line uniform, bar magnet में क्या होता है, ये देखो यहां पे कम है, यहां पे ज्यादा होती है फील्ड लाइंस, यहां पे कम होती है। जितना तुम पोल से दूर जाते हो ना उतना फील्ड लाइंस कम होती जाती है, है ना। सोलेनॉइड याद करो, अभी पढ़ाया था थोड़ी देर पहले। सोलेनॉइड में मैंने क्या बताया, अंदर की तरफ फील्ड लाइंस, अंदर की तरफ, याद करो क्या बताया था, इनसाइड द सोलेनॉइड, ये डायग्राम भी बना दिया मैंने, inside the solenoid Magnetic field is uniform, हाँ ना बोलो, इज यूनिफॉर्म, सही बात है। इनसाइड द सोलेनॉइड है, ध्यान रखना, इनसाइड द सोलेनॉइड, और फील्ड लाइंस पैरेलल है इनसाइड द सोलेनॉइड, देख लो यही तो पढ़ा था। चलो आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, magnetic field line in a given region is uniform. कह रहा है एक गिवन रीजन में magnetic फील्ड लाइन यूनिफॉर्म है, यानी सोलेनॉइड की बात कर रहा होगा, ठीक है। Draw a diagram to represent it. Oh shit, ये मैंने क्या किया, ये डबल क्वेश्चन आ गया इसके ऊपर। अच्छा अच्छा अच्छा, रुको इसका करते हैं। कहाँ गया, ओ ओ अच्छे इसे लिख लेना, ये क्वेश्चन उल्टा हो गया। magnetic फील्ड इनसाइड अ, ये दो क्वेश्चन मिक्स हो गया ना। Magnetic field inside a solenoid, ये लिखना भी है ना, magnetic field inside a solenoid. गलती भैया तहे दिल से क्षमा प्रार्थी हम, है ना, तहे दिल से हम क्षमा प्रार्थी, गलती इंसानों से ही होती है, ठीक है, लेकिन अपनी गलती टाइम पे पहचानना वो हमारा कर्तव्य है, हमने पहचान लिया, ठीक है। तो magnetic field inside a solenoid पूछ रहा है, इज जीरो, गलत। Decreases as we move towards the end, inside the solenoid क्या होती है, सिंपल सी पता है हमें, यूनिफॉर्म फील्ड होती है, अंदर हर जगह यूनिफॉर्म फील्ड है, यानी इक्वल है हर जगह, है ना, तो ये भी गलत हो गया। इंक्रीजेज एज वी, इंक्रीज तो हो ही नहीं सकती, is same at all points, correct, clear हो गया। पहले बताओ इनसाइड ए सोलेनॉइड, सिंपल सा दिमाग में बिठा लो, फील्ड लाइंस आर यूनिफॉर्म, ठीक है, and parallel to each other, ठीक है, हर जगह इक्वल होती है। आउटसाइड द सोलेनॉइड सबसे तगड़ी magnetic फील्ड, मान लो ये नॉर्थ पोल है, साउथ पोल है, तो near the poles is maximum, outside the solenoid बोल रहा हूं, near the poles is maximum, और पोल से दूर जाओगे तो मिनिमम, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन कह रहा है which of the following property of a proton, proton पता है पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। अब एक बात याद रखना, इलेक्ट्रॉन यानी नेगेटिव चार्ज, अगर इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है तो याद रखना current इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में होता है, और अगर प्रोटॉन इधर जा रहा है तो मतलब current की डायरेक्शन भी यही है, ये बात याद रखोगे। कह रहा है which of the following property of a proton can change, कह रहा है प्रोटॉन की कौन सी प्रॉपर्टी चेंज होगी while it moves freely in a magnetic field. अगर एक magnetic फील्ड दे दी, मान लो ये ये magnetic फील्ड की डायरेक्शन दे दी, मैं बोल रहा हूं यहां पे एक प्रोटॉन है जो मूव कर रहा है, मान लो ऐसे जा रहा है, ठीक है, फील्ड लाइन की वजह से इसके ऊपर फोर्स लगेगी, फोर्स लगेगी तो इसकी वेलोसिटी चेंज होगी, है ना, सही बात है, मास चेंज नहीं होगा, है ना, मास चेंज नहीं होगा, ठीक है। हो सकता है इसकी स्पीड भी कांस्टेंट हो। कुछ बच्चे वेलोसिटी और स्पीड में कंफ्यूज होते हैं, तुम्हें याद होगा हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था, जब चार्ज पार्टिकल, जब चार्ज पार्टिकल magnetic फील्ड में, मान लो ये तुम्हारा magnetic फील्ड है, ये रहा magnetic फील्ड, अगर चार्ज पार्टिकल कभी भी इसमें एंटर करता है, लो एक और कॉन्सेप्ट आ गया, अगर मैं बोल दूं यहां पर चार्ज पार्टिकल पॉजिटिव एंटर कर रहा है इस जगह वी वेलोसिटी के साथ, तो यहां पर लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग्स रूल लगाना है, लेफ्ट हैंड, जिधर चार्ज पार्टिकल उधर current, magnetic फील्ड अंदर, क्या फोर्स ऊपर। देखो दोबारा, चार्ज पार्टिकल की डायरेक्शन वही current की डायरेक्शन, तो क्या यही current की direction, left hand Fleming's rule, current की डायरेक्शन, magnetic फील्ड अंदर, तो क्या इस पर फोर्स ऊपर, थंब ऊपर आ रहा है, फोर्स इधर लगेगी, तो ये ऐसे गोल घूमने लग जाता है, ऐसे सर्कुलर मोशन करता है। सर्कुलर मोशन में स्पीड कांस्टेंट हो सकती है, but velocity is changing because its direction is changing. Ninth में पढ़ा होगा वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी। तो यानी सर्कुलर मोशन में स्पीड कांस्टेंट हो सकती है बट वेलोसिटी चेंज होती है क्योंकि velocity related to direction, direction change हो रही है ना। और अगर वेलोसिटी चेंज हुई तो मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है? मास इंटू वेलोसिटी, याद है मोमेंटम का फॉर्मूला मास इंटू वेलोसिटी। अगर वेलोसिटी चेंज हुई तो क्या मोमेंटम भी चेंज हुआ? अरे मोमेंटम का लेना देना वेलोसिटी से, वेलोसिटी चेंज तो क्या मोमेंटम भी चेंज? ये क्वेश्चन इस चैप्टर का सबसे लॉजिकल क्वेश्चन है, सबसे तगड़ा और अच्छा क्वेश्चन है। हार्ड नहीं बोलूँगा मैं, सबसे लॉजिकल क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन वो बच्चे कर पाते हैं जो कॉन्सेप्ट समझते हैं, यहाँ रटने वाले गड़बड़ हो जाते हैं। तो तुम कौन हो बोल दो जल्दी जल्दी शाउट आउट दे दो, कौन हो तुम लोग? कंसेप्चुअल तोते या रट्टू तोते या क्यूट क्यूट तोते? हाँ चलो क्यूट तोते बताऊँगा कौन होते हैं, बाद में बताऊँगा, अभी नहीं बताऊँगा, ठीक है। चलो समझ गए। Left hand Fleming's rule starting में मैंने बताई दिया तुम्हें revision में कैसे काम करता है। चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन कह रहा है which of the following property of a proton. अच्छा ये सेम क्वेश्चन है, छोड़ो। A positively charged particle, alpha particle, alpha particle क्या होता है सुन लो। अल्फा पार्टिकल क्या होता है सुनो। तुम्हें हीलियम का पता है? हीलियम ये होता है two H E four helium. Helium के पास दो प्रोटॉन दो इलेक्ट्रॉन। अगर मैं इसके दो इलेक्ट्रॉन निकाल लूँ, कहीं से दो इलेक्ट्रॉन निकल जाए तो दो पॉजिटिव चार्ज आ जाते हैं। अगर मैं इसके दो इलेक्ट्रॉन निकाल लूँ, दो इलेक्ट्रॉन दे दिए मतलब दो पॉजिटिव, एक इलेक्ट्रॉन दे दिया एक पॉजिटिव, समझ गए? जो इलेक्ट्रॉन दे देता वो पॉजिटिव बन जाता है। इलेक्ट्रॉन देने के बाद क्या ये बचा एच ई टू पॉजिटिव, इसी का नाम है अल्फा पार्टिकल, याद रखोगे। यानी भी इसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है, इलेक्ट्रॉन नहीं, सिर्फ पॉजिटिव पार्टिकल है। और जिधर पॉजिटिव पार्टिकल चलते हैं अल्फा पार्टिकल, जिधर पॉजिटिव पार्टिकल चलते हैं क्या वही डायरेक्शन ऑफ current भी है? डीप में जा रहे हैं देख लो। कह रहा है a positively charged alpha particle projected towards west, west में जाता है। अब डायरेक्शन सुनो सब बच्चे, राइट हैंड मतलब ईस्ट, लेफ्ट हैंड मतलब वेस्ट, कहीं भी बैठे हो क्लास में, राइट हैंड मतलब ईस्ट, लेफ्ट हैंड मतलब वेस्ट, सामने नॉर्थ, बैक में साउथ, याद रखोगे बात। राइट मतलब ईस्ट, लेफ्ट मतलब वेस्ट, सामने नॉर्थ, पीछे साउथ। हो सकता है मेरी डायरेक्शन तुम्हें उल्टी दिख रही होगी ना, पर याद रखना अपना राइट हैंड मतलब ईस्ट, अपना लेफ्ट हैंड मतलब वेस्ट, कहीं भी बैठे हो, ठीक है। तो यानी ये क्लियर हो गया अल्फा पार्टिकल कहां जा रहा है वेस्ट में, तो क्या current भी वेस्ट डायरेक्शन में? current भी वेस्ट डायरेक्शन में। कह रहा है इज डिफ्लेक्टेड टुवर्ड्स नॉर्थ, कह रहा है नॉर्थ में डिफ्लेक्ट हो गया, नॉर्थ में डिफ्लेक्ट हुआ, यानी नॉर्थ डायरेक्शन में फोर्स है। फोर्स कौन सी डायरेक्शन में? नॉर्थ में। फोर्स कौन सी डायरेक्शन में भैया? नॉर्थ में। अरे बोला भैया, फोर्स है नॉर्थ डायरेक्शन में। बाय मैग्नेट कह रहा है डायरेक्शन ऑफ magnetic फील्ड बता दो, डायरेक्शन ऑफ magnetic फील्ड बताओ, बताओ तुम लोग, मैं पानी पी लेता हूं। डायरेक्शन ऑफ magnetic फील्ड बता दो जल्दी से। हम्म चलो करें, स्टार्ट करें। लेफ्ट हैंड ले आओ अपना, सब लोग, सब लोग अपना लेफ्ट हैंड लेके आएंगे भैया। ये रहा, मुट्ठी बंद करो, अंगूठा खोल दो। अब फोर फिंगर यानी पहली, इसे खोल दो। फोर्स, magnetic फील्ड, एफबीआई है ना, सामने की तरफ इसे लो। current, current कौन सी डायरेक्शन में? West, east west, current west. Force कहां है? नॉर्थ, नॉर्थ कहां? सामने, अभी बताया था ना सामने, देखो थंब सामने आ रहा है। उंगली कहां है मेरी ये वाली? ऊपर। magnetic फील्ड कहां आया? अपवर्ड डायरेक्शन में। कितना आसान है। दोबारा दोबारा दोबारा, मुट्ठी बंद करो, थंब खोलो, force, magnetic field, current. Current कौन सी डायरेक्शन में? वेस्ट में। राइट हैंड मतलब ईस्ट, तो लेफ्ट हैंड मतलब वेस्ट, वेस्ट, वेस्ट। फोर्स कहां? नॉर्थ, नॉर्थ कहां? सामने, देखो तुम्हारी तरफ। फोर्स इधर, current उधर, तो ये तुम्हारी फोर फिंगर कहां दिखा रही है? ऊपर। तो कौन सी डायरेक्शन हुई magnetic फील्ड की? अपवर्ड। आसान था, चलो आगे बढ़ते हैं। ये मैं तुम्हें सब चीजें बताता चल रहा हूं, किसी को कोई दुख दुविधा नहीं होनी चाहिए। अब ये एक एक्टिविटी है तुम्हारी, है ना। एक्टिविटी क्या है? कह रहा है how do we think the displacement of rod AB, AB rod का डिस्प्लेसमेंट कैसा होगा, ठीक है। विल इट बी अफेक्टेड, पहला पॉइंट कह रहा है क्या ये, पहले तुम्हें सिंपल सा बताता हूं, ये क्वेश्चन है force on a conductor carrying current, current भी इसमें, carrying current placed in a magnetic field, placed in a magnetic field, in a magnetic field. तो एक चीज ध्यान रखना, लिख लो, ये जो फोर्स होती है ना, ये फोर्स कितनी फोर्स लगेगी इस एबी पर, ये उतनी ही ज्यादा लगेगी जितना ज्यादा इसके अंदर current होगा, इसके अंदर जो current फ्लो कर रहा है उतनी ज्यादा फोर्स, फोर्स उतनी ही ज्यादा जितना ज्यादा इसके अंदर current. दूसरा, फोर्स उतनी ही ज्यादा जितना ये इसका magnetic फील्ड, ये हॉर्सशू मैग्नेट दी हुई ना, जितना ज्यादा magnetic फील्ड उतना ज्यादा फोर्स लगा सकती है ना वो तो। जिसको ये बी नहीं पता क्या होता है, बी का एक जैसे current को आई से डिनोट करते हैं ना, magnetic फील्ड को बी से डिनोट करते हैं। अगर तुमने नहीं पढ़ा तो मैंने बता दिया, वैसे पढ़ा होगा, ठीक है। और एक और चीज पाओ, जितना बड़ा कंडक्टर क्या उतनी ज्यादा जगह पे फोर्स लग सकती है? तो जितनी ज्यादा लेंथ कंडक्टर की उतनी ज्यादा फोर्स। इससे रिलेटेड ट्वेल्थ क्लास में एक फॉर्मूला आएगा। तो फोर्स कितनी ज्यादा, जितना ज्यादा current इसके अंदर, फोर्स कितनी ज्यादा, जितनी ज्यादा ये magnetic फील्ड, फोर्स कितनी ज्यादा, जितना बड़ा कंडक्टर। तो अब क्वेश्चन वही पूछ रहा है, कह रहा है बताओ क्या फर्क पड़ेगा। पहला, अगर current in rod is increased, अगर current को इंक्रीज कर दूं तो पहले का आंसर क्या है? Magnetic फील्ड विल इंक्रीज, पहला आंसर। कह रहा है क्या फर्क पड़ेगा अगर स्ट्रॉन्गर हॉर्सशू मैग्नेट ले आऊं, कह रहा ज्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेट ले आऊं मतलब ज्यादा magnetic फील्ड, ज्यादा magnetic फील्ड मतलब बोलो बोलो फिर से क्या होगा, फोर्स बढ़ेगी इसके ऊपर। current बढ़ाओगे तो फोर्स बढ़ी, magnetic फील्ड बढ़ाया तो फोर्स बढ़ी, दोनों वही लिखे हुए देखो, current और magnetic फील्ड। अगला कह रहा बताओ लेंथ ऑफ रोड अगर इंक्रीज कर दूं, अगर इसकी लेंथ इंक्रीज कर दूं, लेंथ इंक्रीज कर दूं क्या फिर से फोर्स इंक्रीज।
कितना प्यारा और कितना आसान सा क्वेश्चन, इसलिए कहता हूँ कॉन्सेप्ट पढ़ लो सब खत्म, ठीक है। चलो अगला question, name two safety measures commonly used in electrical circuits and appliances. अब बताओ इस क्वेश्चन को पूछने की क्वेश्चन वाले को वैसे जरूरत तो नहीं थी, <clears throat> है ना, कोई जरूरत थी मुझे बता दो भैया, है? तो दो चीजें बताओ क्या पहले चैप्टर में पढ़ी थी। पहला पॉइंट फ्यूज, दूसरा पॉइंट अर्थिंग, खत्म। फ्यूज किस लिए? अब ये मैं लिखवा, ये मैंने लास्ट चैप्टर में लिखवा दिया ना, फिर भी मैं बता देता हूँ। लास्ट चैप्टर में, लास्ट नहीं इसी चैप्टर में आगे इनकी पूरी वो आएँगी, पूरा डिटेल में आएगा तो वो आगे लिखवा दूँगा ना, लिखवा अभी बता देता हूँ क्या होता है फ्यूज। फ्यूज बेसिकली क्या होता है, एक सेफ्टी डिवाइस होता है। सेफ्टी डिवाइस क्या होता है, safety device which we use, which we use कब हम इसे यूज करते हैं अपने किसके लिए, अगर कभी ज्यादा भयंकर current फ्लो कर जाए तो ये फ्यूज ना ब्रेक हो जाता है। ये ऐसा होता है हमारे सर्किट में, ऐसा मान लो यहाँ पे एक वायर होती है, यहाँ से इलेक्ट्रिकल सप्लाई आई और ये हमारा घर है, यहाँ पे, यहाँ पे हमारे घर की चीज है। ये एक्चुअली में लेड का होता है, है ना, कॉपर, अलग अलग तरीके से बना सकते हैं। इसका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है, मेल्टिंग पॉइंट लिखने की जरूरत नहीं, मेल्टिंग पॉइंट कम होता है ना, इसका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है। अगर हद से ज्यादा इससे कुछ current आ गया, current कुछ ज्यादा फ्लो हो गया, सर्किट विल ब्रेक, ये बेकार टूट जाती है इसकी वायर अंदर की, तो आगे की चीजों पे फालतू ज्यादा current नहीं जाता, ठीक है। इसका मैं आगे डिटेल में सॉल्यूशन लिखूँगा आगे, ठीक है। अर्थिंग पे आ जाओ। तुमने देखा है मेरे घर में कुछ सर ऐसे होते हैं जैसे मोबाइल चार्जर, इसमें लगा दो मोबाइल चार्जर, हो जाएगा चार्ज। लेकिन टीवी, फ्रिज, एसी या फिर electric आयरन, उनके लिए से तीसरा भी दिया होता है, ये तीसरा, ये अर्थिंग के लिए होता है। इसके अंदर ना एक वायर कनेक्ट होती है और वो वायर अर्थ के अंदर जाती है, जिसका रेजिस्टेंस काफी लो होता है, जिसका रेजिस्टेंस काफी लो होता है। ये भी एंड में, ये एंड में पूरे डिटेल में लिखवा दूँगा एक बार, है ना, टेंशन मत लो, इवन आगे बढ़ा के देख लो, डिटेल में लिख, लिखवाई दिए होंगे, ठीक है, अगर तुम देख पा रहे हो रिकॉर्डिंग, है ना। तो क्या होता है कभी कभी कुछ अप्लायंसेज जैसे मेटेलिक अप्लायंसेज, मेटेलिक मतलब तुम्हारे घर में प्रेस है, मान लो ये प्रेस है, ये मेटल की होती है, इससे वायर कनेक्ट की और यहाँ पे स्विच लगा दिया, ठीक है, ये लगा दिया, ठीक। तो होता क्या, तुम प्रेस कर रहे हो तो कभी कभी क्या होता है, प्रेस के अंदर ना वायर आपस में कहीं टच हो जाते हैं, आपस में नहीं मतलब इस लोहे वाले पार्ट से टच हो जाते हैं। अब लोहे वाले चीजों की एक खास बात होती है कि चार्ज इनके अंदर नहीं रहता, चार्ज लीक कर जाता है, बाहर आ जाता है, चार्ज लीक कर जाता है, बाहर आ जाता है। और अगर तुमने हाथ लगा दिया तुम्हें current लग जाएगा। तो ये जो बाहर वाला चार्ज है, क्योंकि इस वाली जगह पे एक लो रेजिस्टेंस वायर लगी हुई है, तो बाहर वाला चार्ज, चार्ज हमेशा वो रास्ता ढूंढता है। याद करो पहले चैप्टर में क्या पढ़ा था, चार्ज हमेशा कौन सा रास्ता ढूंढता है, कम से कम रेजिस्टेंस का। तो ये चार्ज सारा फ्लो कर जाता है इस अर्थ वायर के थ्रू अर्थ में, और हम बच जाते हैं, ठीक है। अर्थ वायर को हम ग्रीन से दिखाते हैं, जैसे तीन वायर होती है, लाइव, न्यूट्रल और अर्थ, तो अर्थ वायर ग्रीन से दिखाई जाती है, ठीक है। तुम्हारी लाइव वायर रेड से दिखाई जाती है, और न्यूट्रल वायर बताओ भाई किससे दिखाई जाती है, ठीक है। तो इन दोनों के ही सॉल्यूशन भैया मैंने एंड में डाल दिए, ये मान लो एंड में डल जाएंगे, तुम अभी आगे देखोगे डल गए। पूरा डिटेल में मैंने डाल दिया क्या होता है फ्यूज, क्या होता है अर्थिंग, वैसे मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया, इनके डिटेल सॉल्यूशन भी डल गए, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाओ, आगे बढ़ जाओ, आगे बढ़ जाओ। वैसे तो इन्होंने सिर्फ पता नाम पूछे थे, मैंने तो फालतू में डिटेल एक्सप्लेनेशन दी, इन्होंने सिर्फ नाम पूछे थे फ्यूज और अर्थिंग, ठीक है। चलो आ जाओ अगला। कह रहे एक electric अवन है दो किलोवाट का, पावर कितनी, दो किलोवाट, ये इलेक्ट्रिसिटी का क्वेश्चन है देखा जाए तो। दो किलोवाट पावर रेटिंग का is operated in domestic circuit of voltage इतना, वोल्टेज 220 दे दी, ठीक है। कह रहा है that has a current rating, current rating 5 ampere. Current rating का मतलब बताता हूं क्या होता है, जब तक तुम 5 एम्पेयर तक current फ्लो कराओगे वो अच्छे से काम करेगा, अगर ज्यादा current आ गया तो नहीं कर पाएगा, गड़बड़ हो जाएगी, है ना। What result do you expect, कह रहा क्या रिजल्ट एक्सपेक्ट करते हो, चलो देखते हैं, देखते हैं, सुनना ध्यान से। current इतना अलाउ है, इतना फ्लो नहीं हो रहा, उसने कहा इतना current हो सकता है, इतना current झेल सकता है वो, तो हमें क्या पता अगर ये वाला कनेक्शन है तो कितना current आएगा, मुझे क्या पता। ये दो किलो वोट को लिख सकता हूं टू थाउजेंड वोट, चेक करते हैं। पावर का फॉर्मूला वी आई, पावर कितनी है टू थाउजेंड, वोल्टेज कितनी है दो सौ बीस इंटू current, सही है। current निकाल सकता हूं ऐसे, यानी अगर मैं दो किलो वोट का अवन यूज कर रहा हूं और वोल्टेज इतनी है तो वो current कितना फ्लो करा सकता है ये ढूंढना चाह रहे हैं हम। अलाउ सिर्फ इतना है, अलाउ सिर्फ इतना current तक फ्लो कराया जा सकता है, हमारे पास सुविधा इतने current की है, पर हम देखना चाहते हैं अगर ये वाला सर्किट मैंने जोड़ा तो कितना current खींचना चाहता है ये अवन। तो देखो करते हैं 2000 अपॉन 220, क्या ये 9 पॉइंट समथिंग आएगा, कैलकुलेट करो, क्या ये 9 पॉइंट समथिंग आएगा, 9.1 ले लो, अप्रोक्स वही आएगा 9.1 एम्पियर। क्या ये तभी काम करेगा जब 9.1 एम्पियर आएगा? दो किलोवाट का, दो किलोवाट की पावर का तुम्हारा आ, क्या कहते हैं अवन, वोल्टेज 220 की, ये तभी काम कर सकता है जब इतना current मिले 9.1। तो बताओ क्या होगा 9.1 current जब नहीं मिल रहा तो बताओ current drawn by the which, तो ये भैया सेफ लिमिट को एक्सीड कर रहा है, तो इसकी जो वायर होगी ना जिससे कनेक्ट होगा, दैट वायर विल बर्न, खत्म, that wire will burn out, that's it, and break the circuit, ऐसे लिख लो दैट वायर, क्योंकि सेफ्टी मेजर तुम्हें दे दिया 5 एम्पियर, इससे ज्यादा current फ्लो कराएगा ये 9.1, तो जिस वायर से वो कनेक्ट हो वो वायर जल जाएगी एंड सर्किट विल ब्रेक, ठीक है। चलो भैया आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं, कहां गया, हाँ। What precaution should be taken to avoid the overloading of domestic circuits? हमें क्या प्रिकॉशन लेने चाहिए अगर हम अपने घर में जो सर्किट्स हैं, है ना, उन्हें हम ओवरलोडिंग से बचा पाए। पहला बताओ, खुद सोच के बोले तो तुम्हारे घर के सर्किट से बताओ, कनेक्टिंग, पहला point, we shouldn't connect, we shouldn't connect too many devices from a single circuit, क्योंकि ये सीरीज सर्किट बन जाएगा ना फिर, और रेजिस्टेंस ज्यादा होगा, current ज्यादा फ्लो करेगा, वायर पिघल जाएगी, जल जाएगी, ये भी हो सकता है। Too many devices from a single circuit, पहली चीज सिंगल सर्किट देख लो। We shouldn't use, we shouldn't use faulty appliances. Faulty मतलब जिनके अंदर कुछ गड़बड़ है, तार वार आपस में टच ना हो जाए, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, फॉल्टी अप्लायंसेस। पहले मुझे बताओ ये सब बातें गाथा समझ में आ रही है? पूरा आसान लग रहा है नहीं चैप्टर? अब जल्दी से बताओ यार, जोश कैसा है? फिर तुम्हें लास्ट में गाना सुनाएंगे अच्छा सा, ठीक है। और एक और लिख सकते हैं, using too many devices at the same time. Same time पे बहुत सारे डिवाइसेस यूज कर लोगे तो भी गड़बड़ हो जाती है, ठीक है। तो अभी तक बारह क्वेश्चन हो गए भी, सबको सब समझ में आ रहा है? ये बताओ, हैं? पहली वाली क्लास की तरह आ-, आज वो नहीं बोलेंगे हम टीचर कब तक पढ़ाओगे, है ना, आज नहीं, आज हम कम पढ़ाएंगे, है ना, ठीक है। तो चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। चलो भाई, तो क्वेश्चन नंबर, नंबर तो क्या ही है, which of the following correctly, थोड़े एमसीक्यू भी कर ले भाई, एमसीक्यू भी आते तुम्हारे एग्जाम में तो वो भी करने जरूरी है। और मैं एक चीज बता दूं एक और, जैसा कि मैंने सैंपल पेपर अगर किसी ने देखा है तो उन्हें पता होगा, असर्शन रीजन की उसमें कुछ क्वेश्चन थे, तो मैंने तुम्हें वहां भी बताया था और वापस से बता रहा हूं, रिपीट कर रहा हूं, असर्शन रीजन से डरने की जरूरत नहीं है। जिस बच्चे ने ये कंप्लीट, जैसे ये ncert मैंने पहली क्लास कराई इलेक्ट्रिसिटी वाली, या फिर ये जो कराई है, जिस बच्चे ने कंप्लीट एक बार अच्छे से देख लिया ना, अरे कॉन्सेप्ट्स के बीच में से तो आते हैं असर्शन रीजन, डरते क्यों हो? केस बेस्ड के क्वेश्चन अगर तुम कर लोगे, देखो हो क्या होता क्या है ना, कुछ बच्चों ने ऐसे मान लो कि बस वो था ना, उम्र भर अगर मैं ख्याली भूतों से ना डरता तो क्या मैं जोर से जीता, वो वाली बात है कि फालतू में तुमने क्वेश्चन आज तक लगाए नहीं है केस बेस्ड, और ना ही तुमने असर्शन रीजन लगाए, बस तुम डरते रहते हो अरे सर केस बेस्ड आगे तो क्या होगा, असर्शन रीजन आगे तो क्या होगा, है ना। लगाओ तो सही, पता चलेगा सारे कॉन्सेप्ट्स के बीच में से ही है सारे क्वेश्चंस, कुछ इवन सबसे ज्यादा आसान होते हैं केस बेस्ड तो उल्टा, ठीक है। चलो क्वेश्चन कह रहा है which of the following correctly describes the magnetic field near a long straight wire. कह रहा है लॉन्ग स्ट्रेट वायर के लिए सबसे अच्छा, लॉन्ग स्ट्रेट वायर ये रही तुम्हारी है, अब मान लो इसमें current ऊपर ले लो, नीचे ले लो, कहीं भी ले लो। अगर मैं current ऊपर लूंगा, थंब को ले जाओ ऊपर की डायरेक्शन में, जो इनसर्कल कर रही है तुम्हारी उंगलियां वही तो magnetic फील्ड है, तो यहां पे ना ऐसे सर्कल बनते हैं, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स टाइप। अगर थंब ऊपर तो डायरेक्शन क्या, एंटी क्लॉकवाइज, समझ रहे हो, current की, magnetic फील्ड की डायरेक्शन ये। अब ऐसे मानो ये रही लॉन्ग स्ट्रेट वायर और ये वो यहां पे कार्डबोर्ड रख दो और यहां पे ना आयरन फिलिंग्स डाल दो, लोहे का चूरा, तो वो अपने आप ऐसे सर्कल बना लेता है ऐसे इस टाइप से। तो पढ़ लेते हैं ऑप्शन क्या है, कह रहा है the field consist of straight lines perpendicular to wire, बिल्कुल गलत। क्या फील्ड यहाँ पे परपेंडिकुलर टू वायर है, स्ट्रेट लाइन है? नहीं, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स बने हुए हैं। चलो आगे देखते हैं, field consist of straight lines, straight line की तो है ही नहीं फील्ड, फील्ड तो सर्कुलर, इतना ध्यान रखो बस। Field consist of radial lines originating from the wire, क्या वायर से निकल रही है? है वायर से निकल रही है magnetic फील्ड ऐसे? नहीं, magnetic फील्ड तो वायर के चारों तरफ है। The field consist of concentric circle centred on the wire, correct. कितना आसान क्वेश्चन था।
इतना आसान क्वेश्चन बताओ। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपकी स्क्रीन पर ये रहा, अच्छी इस पर आई लिख देता हूँ, चलो, है ना, current मतलब है ना। अगली स्क्रीन पर कह रहा है at the time of short circuit, जैसे ही शॉर्ट सर्किट हुआ, सोचना थोड़ा ना है, एकदम से ठीक करने की तरफ भागना, अपने अप्लायंसेस बंद करने या फिर भाग जाना है अगर ज्यादा तगड़ा हो गया शॉर्ट सर्किट तो। पर क्वेश्चन वाला कुछ हमसे पूछना चाहता है, उसकी बात मान लेते हैं। The current in the circuit, कह रहा है शॉर्ट सर्किट के टाइम पर जो सर्किट में current होता है, शॉर्ट सर्किट के टाइम पर जो सर्किट में current होता है वो कितना होता है? हाँ भाई, बोर्ड बूस्टर वाले बताएंगे इसका आंसर, जिन जिन्हें मैंने भी पढ़ा है। बाकी तुम जो भाई जहां से भी पढ़ के आओ, जितने बच्चों ने जो पढ़ा है एक बार मुझे कमेंट में बताओ, ठीक है, क्योंकि बोर्ड बूस्टर वालों को मैंने पढ़ा है, मैं जान देखना चाहता हूँ वो लोग सही का आंसर देंगे नहीं देंगे, और बाकी बच्चे भी बताओ, मैं सबके आंसर देखूंगा, ठीक है। शॉर्ट सर्किट के टाइम पे होता क्या है थोड़ा सा समझ लेते हैं। वैसे तो इस शॉर्ट सर्किटिंग की पूरी डेफिनेशन भी आएगी, ठीक है। मान लो ये तुम्हारी लाइव वायर है, कौन सी वायर है? लाइव वायर, लाइव। ये आई, यहाँ पे फ्यूज लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ तुम्हारे घर में मीटर और यहाँ पे अप्लायंसेज, मान लो एक टीवी लग गया ये रहा, यहाँ पे एक एसी लग गया ये रहा, यहाँ पे ये रहा मान लो फैन लग गया, पैरेलल कनेक्शन, और ये सब जुड़ के ना ऐसे वापस जा रहे हैं। ये होती है तुम्हारी न्यूट्रल वायर, ठीक है। लाइव की वोल्टेज 220 ले लो और न्यूट्रल की ले लो जीरो, लेट्स से जीरो। तो होता क्या है, current हाई पोटेंशियल से लोअर लोअर पोटेंशियल की तरफ क्या करता है, फ्लो करता है। तो ये रहा current यहां से आया, हम्म, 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 यहाँ डिवाइड हो गया तीन पार्ट, तीन पार्ट में डिवाइड हो गया, सही बात। फिर यहाँ से और पूरा current वापस आ गया। यही तो होता है हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ। अब अगर मान लो शॉर्ट सर्किट की सिचुएशन में दो दो चीजें होती हैं, एक तो ओवरलोडिंग हो जाती है, वो अलग चीज है। मान लो यहां से ये वाली वायर को मैं बिना रेजिस्टेंस के ऐसे कनेक्ट कर दूं, सुनना ध्यान से क्या होता है। तुमने सुना होगा जब वायर आपस में चिपक जाती है, वो होती है ना जो वायर के ऊपर से इंसुलेटिंग पार्ट है हट जाता है तो वायर चिपक जाती है, अगर मिल जाती है आपस में तो शॉर्ट सर्किट हो जाता है, वही तो है। अगर सोचो बिना रेजिस्टेंस के यहाँ पे लगा दें तो याद करो पिछले चैप्टर में तुम्हें क्या पढ़ाया था, पिछली क्लास देख के आए सब बच्चे, पिछली क्लास में क्या बताया था, अगर चार्जेस को कोई ऐसा रास्ता मिल जाए कि जहां पर रेजिस्टेंस बहुत बहुत कम हो तो बात बन जाए, यही तो होता है। तो वो क्या करते हैं, वो भाग पड़ते हैं कहां से कहां, वो उस रास्ते को ढूंढ लेते हैं जहां पे कोई रेजिस्टेंस नहीं, तो पूरा का पूरा current जो यहां से आया वो यहां से फ्लो कर जाता है। इनके पास current जाता ही नहीं है, इनके पास जाता ही नहीं है। सोचो इतना भयानक current इस वायर से फ्लो करेगा न्यूट्रल से तो ये जल जाती है, है ना। और ये तीनों तो चलेंगे नहीं क्योंकि इनके पास current पहुंचा ही नहीं है, तो ये खराब नहीं हुए, बस इनके पास current नहीं पहुंचा। तो क्या बहुत तगड़ा current एकदम से इस वायर में फ्लो हो गया? ये तो हुआ। ऑप्शन क्या है, रिड्यूसेस, रिड्यूस तो नहीं हुआ current, डज नॉट चेंज, गलत, चेंज बहुत बढ़ गया ना, इंक्रीजेस हेविली, बहुत ज्यादा current बढ़ गया, बहुत ज्यादा current बढ़ गया। क्या बात समझ में आ गई? क्लियर है? अगले पार्ट पे चले, अगला पार्ट स्क्रीनशॉट ले लो, वन टू थ्री एंड गो। कह रहा state whether the following, weather वो वाला नहीं है मौसम वाला, मौसम वाला नहीं, पर तुम्हारा मौसम खराब कर सकता है क्वेश्चन अगर तुम्हें नहीं समझ में आया तो। State whether the following statements are true and false. अब यहां पे तुमसे ट्रू और फॉल्स खिलवा रहे हैं तुम्हें, चलो खेलते हैं। The field at the centre of a long circular coil carrying current, देखो क्या कह रहा है, field at the centre of a long circular coil.
ये रहा लॉन्ग सर्कुलर कॉइल, देख लो। एट द सेंटर ऑफ, कहां गया, the field at the centre of a long circular coil carrying current will be parallel straight line. क्या वो पैरेलल स्ट्रेट लाइन होगी, हाँ या ना बोलो। चलो तुम्हें याद दिलाते हैं, सर्कुलर फील्ड बना देते हैं। चलो ऐसा कुछ डायग्राम बनाया हुआ है तुम्हारी एस चांद बुक में शायद, मुझे याद नहीं एग्जैक्ट है ना। यहाँ पे एक पिन कर दो, यहाँ पे एक पिन कर दो, यहाँ से निकाल दो, और ये वायर ऐसे निकल गई। ऐसे करते हैं, याद आ गया होगा अब तो, है? तो होता क्या है, इसके लिए भी magnetic फील्ड ये रहा ऐसे कुछ ऐसा, और फाइनली बीच में ऐसा होता है। याद आ गया, करा होगा ये तो, ये तो मैंने भी कराया। देखो ऐसे इस टाइप से बनता है। तो जो एग्जैक्टली बीच वाली लाइन है, सेंटर में पूछ रहा है, वो क्या होती है, स्ट्रेट पैरेलल लाइन। कुछ ऐसा ही डायग्राम है जो तुमने बनाया हुआ है। अगर मान लो यहाँ current, चलो डायरेक्शन भी सिखा देता हूँ, मान लो यहाँ current ऊपर है तो फील्ड लाइन कैसी, एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज है भैया। और यहाँ पे देखो current नीचे तो magnetic फील्ड है, अरे यहां ऊपर तो यहां से नीचे गया ना current, current नीचे तो क्या देखो क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज। लो भैया बना दी, सही बात है। बताओ यहाँ पे बाहर तुम देख रहे हो एक तरह से जो वायर का अंदर वाला पार्ट है वहां से magnetic फील्ड लाइंस बाहर निकल रहा है, तो यहाँ पे ऊपर। आसान है। खैर हम ये बाद में तुम्हें मैराथन वैराथन में पढ़ाएंगे तो, तो और ज्यादा बता देंगे, पर खैर ये ट्रू फॉल्स में समझ गए। तो बीच वाली लाइन ऑब्वियस सी बात है, ये हुआ true, T R U E true. अगला, अब wire with a green insulation, जो वायर ग्रीन कलर की होती है, याद रखना लाइव वायर होती है भैया तुम्हारी रेड, लाइव वायर होती है रेड, याद रखना। अर्थ वायर होती है तुम्हारी ग्रीन, अर्थ हरियाली ग्रीन। क्वेश्चन वाला पूछ रहा है कि जो ग्रीन वायर है ना वो किस तरह से दिखाई जाती है, बताओ। ओ सॉरी, ग्रीन वायर को लाइव वायर होती है, गलत, फॉल्स, क्योंकि ग्रीन वायर तो होती है अर्थ वायर। आसान आसान से क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन पे स्क्रीन छोड़ लो। अगला क्वेश्चन कह रहा list two methods of producing magnetic field. अब ऐसे तो बहुत सारे मेथड है, है ना, बहुत सारे मेथड है। पहला है कि तुम use a permanent magnet, use a permanent magnet, पहला चीज। क्या हम परमानेंट मैग्नेट से magnetic फील्ड बना सकते हैं? यूज अ परमानेंट मैग्नेट, हाँ ना बोलो, यूज अ परमानेंट मैग्नेट, जल्दी बोलो, क्लियर। और इसे फील कैसे कर सकते हो? We can visualise it, we can visualise, ये लिखने की जरूरत नहीं पर मैं बता देता हूं। Visualise, visualise, V I visualise, हाँ visualise it by spreading iron filings, iron filings, filings over a cardboard, over a cardboard and placed, and placed what? A bar magnet, A bar magnet beneath it, beneath it. देखो यही मैं कह रहा हूं, जिस बच्चे को कॉन्सेप्ट पता है उसे ये लाइन लिखने में कोई दिक्कत आएगी नहीं। परमानेंट मैग्नेट लो, बार मैग्नेट ले लीजिए, जैसे मान लो बार मैग्नेट के ऊपर कार्डबोर्ड रख दो और यहाँ पे लोहे का चूरा डाल दो, तो ऐसे फैल जाता है अपने अपने आप आ जाएगा, अपने आप एक शेप बना लेगा वो। यही तो एक्सपेरिमेंट किया था, याद आ गया। चलो सेकंड पार्ट, और क्या तरीका कर सकते हैं, एक लॉन्ग स्ट्रेट वायर लो, take a long straight wire and connect it with a battery. So when current will flow, so when current will flow, current will flow, it will produce a magnetic field. खत्म। दो पॉइंट पूछे थे, वैसे तो दो ही पूछेगा तुमसे, मैंने दो बता दिए, तीसरा भी पूछ सकता है, तीसरा पूछ सकता है क्या, तीसरा बता देना सोलेनॉइड। सोलेनॉइड में current फ्लो कराओ, वो भी एक बार मैग्नेट की तरह बिहेव करने लग जाता है। अरे सोलेनॉइड बताया ना क्या होता है, ये रहा, इससे current फ्लो करा दो तो इसमें magnetic फील्ड लाइंस ऐसी नहीं बन जाती, बन नहीं जाती, बताओ। तो तीसरा लिखने की जरूरत नहीं, तुम खुद से लिख सकते हो। We can produce magnetic field by three ways, है ना, थ्री वेज। पहला हुआ परमानेंट मैग्नेट, दूसरा स्ट्रेट वायर में current फ्लो करा दो, तीसरा सर्कुलर वायर में current फ्लो करा दो, चौथा सोलेनॉइड में current फ्लो करा दो। कितने सारे तरीके हैं। अगले पे बढ़ते हैं, वन टू थ्री। अच्छा, इस चैप्टर से सब बच्चों को डर लगता है। अब ये चैप्टर, ये वाला क्वेश्चन शायद न्यू ncert में है नहीं, तो ये तुमसे पूछे ना क्या पता, लेकिन फिर भी मैंने ऐड कर दिया और शायद है तो अच्छी बात है, मुझे एग्जैक्ट आइडिया नहीं था तो फिर भी मैं क्वेश्चन को ले आया, क्योंकि एक सोलेनॉइड तो तुम्हारे काम का ही। कह रहा how does a solenoid behave like a magnet, तो ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन ऐसे मान लो, सोलेनॉइड कैसे मैग्नेट की तरह बिहेव करता है, ये रहा सोलेनॉइड। फील करना बहुत इंपॉर्टेंट तरी, अच्छे तरीके से बताऊंगा इसे ना, ये रहा सोलेनॉइड, ठीक है, current ये फ्लो हुआ, current ये रहा। अब तुम्हें सोलेनॉइड के अंदर पता है एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो फील करने की जरूरत है, दिखा देता हूं तुम्हें कैसे। कहां गया कहां गया कहां गया, मैं चाहूं मैं चाहूं चार्जर निकाल लेता हूं, चलो यार देखो देखो बहुत ध्यान से देखना, ये एक वायर लो, देख पा रहे हैं सब बच्चे, देख के बताना, ये देख पा रहे हो, एक साइड वायर की देखो, एक साइड वायर की तुम्हें दिख रही है ये वाली, ये वाली, ये वाली तुम्हें दिख रही है, है ना, और एक इधर है जो मुझे दिख रही है, तो ये आगे और पीछे है। ये वायर को फील करो, इस वायर को फील करो जो मुझे दिख रही है, देखो ध्यान से देखो, एक वायर यहां से गई, ये मुझे दिख रही है, ठीक है, ये तुम्हें दिख रही है पीछे से, ये पीछे वाली वायर है, ठीक है, ये पीछे वाली वायर है, ये पीछे की वायर है, ठीक है, यहां तक पीछे, ये मुझे दिख रही है, अब ये मुझे दिख रही है, देखो ये रही, ये वो वायर है जो मुझे दिख रही है, है ना, तो current ऐसे गया इसमें नीचे, इसमें भी नीचे, इसमें भी नीचे, सही बात है, हाँ ना बोलो।
थ्री में फील कर सकते हो, बोलो। देखो ये गई वायर, हम्म, ये मेरे हाथ में, हम्म, ये पीछे वाली वायर देखो, ये पीछे वाली, ये रही पीछे वाली, फील कर पा रहे हो? फिर ये आगे वाली, हम्म, फिर वो पीछे वाली, फिर आगे वाली, फिर पीछे वाली, फील कर पाए, है ना। तो अब इसको अलग अलग तरीके से पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं भैया? मान लो, अच्छा बच्चे कह रहे होंगे सर आपने आ, क्या, कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कह रहे होगे तुम, छोड़ो, ठीक है। अब एक बार फील करो, सिर्फ इस पार्ट को लो, इस पार्ट को, ये पार्ट कुछ कुछ ऐसा है, ये जो मेरे हाथ में दिखा ये वाला पार्ट, सिर्फ इतना पार्ट देखो, या इस वाले पार्ट को देखो, हाथ में था नहीं, इस पार्ट को, इस सर्कुलर वायर की तरह कुछ कुछ देख लो, क्या ये कुछ ऐसा पार्ट है जिसमें current नीचे और ऐसे, क्या ये यही पार्ट है? हाँ ना बोलो। अगर तुम इस पार्ट को इधर से देखोगे, इधर से देखोगे, इधर से देखने पे क्या कुछ ऐसी फील आ रही है? मैं सामने बनाता हूँ, क्या ऐसी फील आ रही है? क्या इसमें इधर से देखने पे क्लॉकवाइज current हो रहा है? अपनी नोटबुक पे बना के देखो, इधर से देखने पे क्या क्लॉकवाइज current है? क्लॉक फेस रूल के अकॉर्डिंग क्लॉक क्लॉकवाइज current मतलब साउथ डायरेक्शन, क्लॉकवाइज मतलब साउथ डायरेक्शन। क्या ये वाली साउथ डायरेक्शन इधर वाली, ठीक है। अगर मैं इसी वायर को इधर से देखूं, इधर से, इसी वायर को इधर से देखो, ये हटाओ, अगर मैं इसी वायर को इधर से देखूं, क्या ये मेरे लिए एंटी क्लॉकवाइज बन गई है? अरे देखो ना यहां से, इस वायर को देखो, इसको, इसको देखो, सिर्फ इस वाले पार्ट को देखो, current का नीचे, इस वाले पार्ट को देखो, एंटी क्लॉकवाइज बन जाएगा, तो इधर नॉर्थ हो जाता है। मैं इससे तुम्हें दूसरी तरीके से भी बताऊंगा, टेंशन मत लो। क्या इसके लिए magnetic फील्ड ऐसे बनेंगे? हाँ ना बोलो। ये पहली वाली थी, दूसरी वाली पाओ, क्या इसके लिए भी magnetic फील्ड ऐसे बना दूं मैं? तीसरी वाली के लिए क्या इसके लिए भी magnetic फील्ड ऐसे बना दूं? ऐसे बना दूं? रियलिटी में होता क्या, ये आपस में जुड़ जाते हैं, ये टोटल magnetic फील्ड बना देते हैं पूरा, ये पूरा एक magnetic फील्ड बना देते हैं, ऐसे होता ही है। तुमने खैर पढ़ रखा होगा, मैं तो ncert की बस सॉल्यूशन करा रहा हूँ, फिर भी तुम्हें इतना डिटेल बता रहा हूँ। तो एक्चुअल में होता क्या है, ये जो पीछे वाली वायर है, जो मेरे हाथ के पीछे थी, ये जो मेरे पीछे थी ना हाथ में, ध्यान से देखो, ये जो पीछे वाली वायर है ना, ये वाली, ये ऐसे magnetic फील्ड बनाती है, देखो इस तरह से, यहाँ पे ऐसे फील कर पा रहे हो, और ये आगे वाली भी ऐसे बनाती है। तो magnetic फील्ड आगे और पीछे, ऊपर नीचे नहीं है, ध्यान रखना, थ्री में फील करना। यानी जो मैं magnetic फील्ड लाइंस बना रहा हूं ना, ये ये देखने में तुम्हें ऊपर लग रही है ना, ये पीछे वाली साइड है, पीछे वाली साइड, पीछे वाली साइड, समझ गए पीछे का मतलब क्या है? पीछे वाली साइड, यानी जो पीछे मेरी उंगली में पीछे की तरफ वायर थी ना, और ये वाली आगे की तरफ, आगे की तरफ। I hope feel आ गई होगी। वैसे तुमने सबने पढ़ रखा है, पर मेरा कर्तव्य था, यहाँ पे बीच में एक लाइन ऐसी है, मेरा कर्तव्य था कि मैं तुम्हें बेशक ncert के सॉल्यूशन करा रहा हूं, पर पूरा डिटेल सॉल्यूशन दूं, सो that अगर किसी बच्चे ने ना भी पढ़ा हो, जिम्मेदारी हमारी है, ठीक है। चलो अब एक बात सोचो, अब एक दूसरे तरीके से बताता हूं नॉर्थ पोल साउथ पोल कैसे पता करोगे। ये जो बाहर वाली वायर है, ये जो ये पीछे वाली जो वायर थी, इसमें current कहां है? नीचे की तरफ। current कहां है? नीचे की तरफ।
इस वाली वायर में current का नीचे की तरफ, current नीचे, थंब, थंब अगर नीचे कर दूं कैसी डायरेक्शन बन रही बताओ, थंब अगर नीचे कर दूं कैसी डायरेक्शन बन रही है बताओ। अब एक काम करो, चलो ये तुम्हें छोटा सा होमवर्क दे दूं, मैंने बता दिया। देखो पहला, how does a solenoid behave like a magnet, दिख गया, because it produce magnetic field around it as we can see inside the solenoid, inside the solenoid field lines are uniform and parallel, are uniform and parallel, बताऊंगा इसका मतलब क्या है, are uniform and parallel। मैंने यहाँ लिख दिया, पर इसका सॉल्यूशन देखो यहाँ दिया हुआ है तुम्हें सब कुछ, फिर भी मैंने लिख दिया। तुम देख पा रहे हो अंदर की तरफ देखो, ये सोलेनॉइड का अंदर वाला पार्ट है, कौन सा पार्ट, ये वाला पार्ट सोलेनॉइड का देखो अंदर वाला, ये वाला, ये वाला पार्ट, सिर्फ इतने पार्ट को देखो, ऑब्जर्व करो कि सारी फील्ड लाइन देखो सीधी है ऐसे, देखो सारी सारी सीधी लाइन है, स्ट्रेट लाइन है अंदर की तरफ, और इक्वल डिस्ट्रीब्यूटेड है हर जगह, है ना। एक क्वेश्चन भी था सैंपल पेपर में, बताऊं क्या, सैंपल पेपर में क्वेश्चन था, वो क्वेश्चन ये था कि अंदर नहीं सोलेनॉइड के बाहर बताओ सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग magnetic फील्ड कहां है, तो वो होता है near the poles, near the poles. दूर जाओगे तो magnetic फील्ड लाइन दूर जा रही है ना, कितना आसान क्वेश्चन है बताओ। हो गया क्लियर, इनसाइड द पैरेलल। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं इसी क्वेश्चन में आगे कह रहा है can you determine the north and south pole of a current carrying solenoid. क्या तुम इस सोलेनॉइड के नॉर्थ पोल और साउथ पोल बता सकते हो? क्या बता सकते हो? क्लियरली दिख रहा है देखो, तुम अगर ऑब्जर्व करोगे current के नीचे क्या फील्ड लाइंस, जल्दी बोलो फील्ड लाइंस कैसी, field lines anti clockwise, field lines anti clockwise, बताओ भैया जल्दी जल्दी जल्दी, फुर्ती से फुर्ती से फुर्ती से फुर्ती से, है वैसे उससे जरूरत नहीं है, बस तुम यहां से देखो, ये तुम्हें ध्यान से देखने पे देखो current यहाँ पे ऐसा दिख रहा है, क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज मतलब ये फेस हुआ साउथ, इधर साउथ, ये देखो ये वाला फेस देखो, ये वाला फेस हुआ एंटी क्लॉकवाइज, ये वाला फेस क्या हुआ एंटी क्लॉकवाइज, देख लो जी जल्दी देखो जल्दी फुर्ती, एंटी क्लॉकवाइज मतलब नॉर्थ। तो ये एक तरीका होता है, ठीक है। नॉर्थ से magnetic फील्ड लाइन से निकलती है, ठीक है, नॉर्थ से magnetic फील्ड लाइन निकलती है, साउथ में एंटर करती है। तो ये बनाना मत भूलना, ये बनाना मत भूलना भैया, ठीक है, ये बनाना मत भूलना। खैर ये वाली चीज मैं तुम्हें बता ही चुका हूं स्टार्टिंग में, revision में बता ही दिया, स्टार्टिंग में जो क्विक revision कराया था ये तो बस एक बहाना था इसे कराने का। खैर अब ये तुम्हारे एग्जाम में नहीं आता इतना डिटेल में, चलो फिर भी मैंने बता दिया। आगे देख लेते हैं, हो गया पूरा बता दिया, ठीक है। ये देखो सब कुछ लिखा है, जो जो चीज मैंने तुम्हें बताई वो सब यहाँ लिख दी मैंने, जो जो चीज मैंने तुम्हें यहाँ बताई वो सब लिख दी। कोई बच्चा क्विक revision वाली चीज देखना मत भूलना, क्विक revision में पूरा एग्जैक्ट बताया नॉर्थ पोल साउथ पोल कैसे बनता है, यहाँ तो बस जल्दी जल्दी बता दिया क्योंकि अब तुम्हारा पूछा नहीं जाता इतना, है ना। चलो आगे कह रहा है when is the force experienced by current carrying conductor placed in magnetic field largest. कह रहा सबसे ज्यादा magnetic फील्ड लाइंस लार्जेस्ट कब होती है, तो याद रखना, ओह, पानी पानी पानी, When the direction of current, ये लिख लो, when the direction of current is perpendicular to the, लिखो जल्दी, when the direction, direct लिख दिया मैंने, when the direction लिखना था, sorry, when the direction of, हाँ, when the direction of current is perpendicular to the direction of magnetic field, magnetic field, समझो एक कंडक्टर रखा है, हम्म, ये अब तुम्हारे सिलेबस से हट गया, मोटर, मोटर जनरेटर दोनों हट गए, पर फिर भी एक एग्जांपल देता हूं। यहां पे एक हॉर्सशू मैग्नेट है, नॉर्थ पोल साउथ पोल। क्या magnetic फील्ड लाइंस की डायरेक्शन ये हो गई, नॉर्थ टू साउथ? और मान लो ये जो कॉइल है, ये जो कॉइल है इसमें current है ऊपर, तो याद रखना जब भी current और magnetic फील्ड लाइंस के बीच में 90 डिग्री बनता है सबसे ज्यादा फोर्स लगती है। ये तुम क्लास ट्वेल्थ में जब जाओगे ना, इसके ऊपर एक फॉर्मूला भी मिलेगा तुम्हें। वो फॉर्मूला होता है फोर्स इक्वल्स टू, बी को बोलते हैं magnetic फील्ड, आई मतलब current, एल मतलब लेंथ ऑफ कंडक्टर। वहां पे एक फॉर्मूला मिलेगा, अभी हमारे टेंथ क्लास में ही नहीं है, तो इसे याद रखना अभी के लिए कि अगर current की डायरेक्शन magnetic फील्ड के 90 डिग्री हो तो जो फोर्स लगेगी कंडक्टर पर वो मैक्सिमम होगी। इसे लिख लेना अभी, ये डिटेल में तुम्हारा क्लास ट्वेल्थ में, ठीक है, ये डिटेल में तुम्हारा क्लास ट्वेल्थ में, जल्दी लिख लो। अब अगला क्वेश्चन आने वाला है। Imagine that you are sitting in a chamber, बैठ जाओ ये चैम्बर में, चैम्बर में बैठ गए, अब मैं तुम्हारे ऐसे बैठा हूं, with your back on the wall, मेरे देखो बैक वॉल मेरे पीछे, ठीक है, an electron beam moving out horizontally from back wall, पीछे से एक इलेक्ट्रॉन बीम आगे की तरफ गई, मेरे पीछे से एक इलेक्ट्रॉन बीम निकली आगे की तरफ गई। मुझे बताओ जिधर इलेक्ट्रॉन, जिधर इलेक्ट्रॉन लिख देता हूं, बैक से इलेक्ट्रॉन गया कहां, फ्रंट की तरफ, तो current की डायरेक्शन इसके ऑपोजिट, हाँ ना बोलो। इलेक्ट्रॉन पीछे से निकल के आगे आया तो current कहां गया, current इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन के ऑपोजिट, current की डायरेक्शन ये होगी, समझे? यानी ऐसा मान सकते हो current की डायरेक्शन अपनी चेस्ट की तरफ ले लेना, खत्म बात, current को अपनी चेस्ट की तरफ ले लेना, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं, चेस्ट की तरफ लेंगे सब लोग, बैठो ऐसे बैठो और वो अपनी चेस्ट की तरफ current को लो। current क्या यहां पे यूज होने वाला तुम्हारा कौन सा rule, Fleming's left hand rule, Fleming's left hand rule, ठीक है।
Fleming's left hand rule क्या, थंब हो गया फोर्स, ये magnetic फील्ड और ये current. current को ले लो अपनी चेस्ट की तरफ, लो चलो लो जल्दी आगे देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है is deflected by strong magnetic field to your right side. यहां पे एक magnetic फील्ड था, उसकी वजह से स्ट्रॉन्ग magnetic फील्ड था, उसकी वजह से इले-, वो इलेक्ट्रॉन कहां भाग गया, मेरे राइट हैंड की तरफ। तो तुम्हारे भी राइट हैंड की तरफ लो, इलेक्ट्रॉन इधर गया मतलब फोर्स इधर लगी। फोर्स कौन बताता है, थंब। देखो थंब को कर दो अपने राइट हैंड की तरफ, अपने राइट हैंड की तरफ करो, अपने राइट हैंड की तरफ, सुन लो फिर से, चेस्ट की तरफ करो अपनी मिडिल फिंगर, थंब करो अपने राइट हैंड की तरफ, अपने राइट की तरफ। तो तुम्हारी फिंगर देखो नीचे या नीचे आ रही होगी, देख लो चाहे दोबारा बताता हूं। इलेक्ट्रॉन निकला पीछे से आगे, तो current आगे से पीछे, आगे से पीछे मतलब current कर दो अपनी चेस्ट की तरफ, ये वाली उंगली अपनी चेस्ट की तरफ, ठीक है। इलेक्ट्रॉन पे धक्का लगा कहां, राइट हैंड साइड पे, तो फोर्स राइट हैंड साइड, तो ये तुम्हारी फोर फिंगर कहां आ रही है, नीचे की तरफ। दैट मीन्स ये कौन, ये ये उंगली क्या बताती है, ये magnetic फील्ड बताती है। That means magnetic field, magnetic field direction क्या हुई, डाउनवर्ड्स। यही पूछा इस क्वेश्चन में, बस इतनी लंबी गाथा देने के बाद यही पूछा तुमसे, खत्म क्वेश्चन। ट्राई कर लो, 1 2 3 एंड गो। ठीक है, आसान है क्वेश्चन। कह रहा है स्टेट द रूल, कौन सा रूल यूज होगा, पहला पार्ट कह रहा है जब magnetic field produce around a circular conductor, straight conductor. तो तुम्हें पता है यहां पे हमने कौन सा रूल यूज किया था, मैक्सवेल्स का, Maxwell right hand thumb rule, याद है अभी थोड़ी देर पहले कराया था, right hand thumb rule, right hand thumb rule. ठीक है, चलो सेकंड पार्ट पे आओ। सेकंड पार्ट क्या कह रहा है, कह रहा है force experienced by a current carrying straight conductor, अभी थोड़ी देर पहले बताया ये वाला, Fleming's left hand rule, Fleming's left hand rule. अब थर्ड वाला तुम्हारे सिलेबस से कट चुका है लेफ्ट हैंड रूल, पर फिर भी मैं बता देता हूं। थर्ड है current इंड्यूस्ड, एक्चुअल में तुम्हारे सिलेबस से कट गया, इंडक्शन करके एक टॉपिक था, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, यानी जैसे हमने पढ़ा ना कि current से magnetic फील्ड पैदा हुआ, एक नया टॉपिक आ गया कि मैग्नेट से current भी पैदा हो सकता है अगर मोशन कराए तो, तो वो हमें करना नहीं है, अब वो हमारे सिलेबस से कट चुका है। बट हाँ, हम उस current को ढूंढते थे फ्लेमिंग्स का ही राइट हैंड रूल, फ्लेमिंग्स का ही राइट हैंड रूल, लेकिन ये हमारे सिलेबस से कट गया तो ये नहीं आएगा तुम्हारे एग्जाम में, टेंशन मत लेना। 1 2 3 एंड गो। कह रहा how what when does an electric short circuit occur, कह रहा शॉर्ट सर्किट कब होता है किसी सर्किट में, सोच लेते हैं। कई सारे कई सारे कारण है। पहला कारण देखते हैं, अभी तुम स्टार्टिंग में एक क्वेश्चन आया था, अगर कभी भी कभी भी कभी भी कभी भी लाइव वायर लाइव वायर तुम्हारी टच हो जाए, मान लो यहाँ पे फ्यूज है, यहाँ पे क्या है फ्यूज, फ्यूज पता है ना, सेफ्टी डिवाइस पिछले चैप्टर में पढ़ाया था। यहाँ पे तुम्हारा मीटर घर का, क्या घर का मीटर, फिर यहाँ पे देखो अलग अलग, तुम्हारा एसी, तुम्हारा फ्रिज, तुम्हारा पंखा, तुम्हारा दूसरा पंखा, ठीक है, और ये सब ज्वाइन होके कहाँ जा रहे हैं वापस, कहाँ जा रहे हैं, ये ये होती है न्यूट्रल वायर, न्यूट्रल वायर। अगर कभी लाइव और न्यूट्रल वायर कहीं टच हो जाए आपस में, कहीं टच हो जाए, देखो डायरेक्ट टच नहीं है, इनके बीच में क्या है, रेजिस्टेंसेस। अगर कभी डायरेक्ट टच हो जाए, मान लो ये यहाँ से टच हो जाए डायरेक्ट, कभी टच हो जाए, तो पूरा का पूरा current यहाँ से फ्लो कर जाता है, पूरा का पूरा current यहाँ से फ्लो कर जाता है। और पूरा का पूरा current जब यहाँ से फ्लो करता है तो current को ऐसा रास्ता मिल गया जहाँ पर कोई रेजिस्टेंस नहीं था, तो बहुत तगड़ा अमाउंट का current इस लाइव वायर में एकदम से आता है, एकदम से आता है, जो कि झेल नहीं पाती और जल जाती है। इसको पूरा डिटेल में लिखवाऊंगा भी कैसे लिखना है एग्जाम में। तो समझ गए, एक तो एक तो ये चीज है शॉर्ट सर्किट होने का। दूसरा, अगर हम एक पतली सी वायर में जो मोल बोला गया मान लो कि सिर्फ मोबाइल की चार्जिंग के लिए यूज करनी है, तुमने उसमें अपना टीवी, फ्रिज, एसी सब लगा दिया, तो ये क्या करेगी, ज्यादा current ड्रॉ कर लेगी इससे, मतलब कहां से, से हमारे पावर हाउस से या फिर हमारे उससे जहां भी हमारा कनेक्शन है पावर का, तो वहां से ज्यादा current ड्रॉ कर लेगी, ज्यादा current मंगवा लेगी। अरे इन्हें ज्यादा current चाहिए ना तो ये ज्यादा मंगवा लेंगे current, लेकिन ये पतली सी वायर current झेल नहीं पाएगी, तो ओवरलोड हो जाएगा। ओवरलोड हो गया क्या होगा, एकदम से चिंगारी आएगी, जल जाएगी वायर, इसको बोलते हैं शॉर्ट सर्किटिंग। अब इसी चीज को देखो जरा आगे, मैंने लिखवाया हुआ है, when too many appliances are connected to a single socket और when high power rating appliances are connected to a light circuit, light circuit मतलब पतली वायर से हाई रेटिंग पावर के जोड़ दिए, कह रहा है the resistance of the circuit becomes low. Resist, अरे क्योंकि current बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा ना, बहुत current बढ़ जाएगा एकदम से, भयंकर current, और भयंकर current जब बढ़ेगा तो क्या होगा, पतली सी वायर क्या होगा, झेल नहीं पाएगी इतना, जल जाएगी। As a result the current flowing through the circuit becomes very high, this condition results in short circuit. इसे ओवरलोडिंग भी बोलते हैं, ठीक है। व्हेन द सेकंड पार्ट जो मैंने अभी ये पहला बताया, देखो, when live wire whose insulation has worn off, मतलब लाइव वायर है उसके ऊपर हम इंसुलेशन करके रखते हैं रबड़ का, वो हट जाए और उसमें टच हो जाए neutral wire, come in contact with each other, यानी कि कोई दो वायर भी आपस में कनेक्शन में आ जाए, कहीं भी आ जाए, मान लो ये वाली वायर इससे कनेक्ट हो जाए कहीं से, मतलब डायरेक्ट कनेक्शन नहीं होना चाहिए बिना रिजल्ट उसके रेजिस्टेंस के। अगर तुमने डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया, current flowing in the circuit increases abruptly which results in a short circuit. अभी पूरी गाथा समझाई थी, समझ में आ गया, समझ में आ गया, ये मैंने लिख भी दिया पूरा, ये तो मैं दो दो तरीके से समझा दिया क्या क्या होता है, ये ध्यान रखना सब बच्चे, ठीक है। चलो, हाँ, what is the function of an earth wire, कह रहा अर्थ वायर का फंक्शन क्या है। चलो, होता क्या है, तुमने देखा होगा अगर तुम मोबाइल चार्ज करते हो तो उसमें सिर्फ दो ही प्लग होते हैं, तुमने देखा दो ही सॉकेट होते हैं और हम मोबाइल चार्ज कर लेते हैं। लेकिन जब बड़े बड़े अप्लायंसेज जैसे electric आयरन या फिर तुम्हारा एसी, तो उनमें तुमने देखा होगा तीन होते हैं, तीन। एक होता है लाइव के लिए, एक न्यूट्रल के लिए, और तीसरा होता है एक अर्थ वायर। क्या होता है, हम इसके अंदर से एक वायर कनेक्ट होती है जो जाके अर्थ के अंदर चला चली जाती है। कहां चली जाती है? अर्थ के अंदर। कहां चली जाती है? अर्थ के अंदर। और इस वायर का रेजिस्टेंस काफी कम लेते हैं हम। क्या लेते हैं? वेरी लो रेजिस्टेंस। बताऊंगा क्यों, वेरी लो रेजिस्टेंस। तो हमारे जो मेटालिक अप्लायंसेज होते हैं ना, जैसे electric आयरन प्रेस, उसमें लोहे की चीज होती है ना, तो होता क्या है, ये तुम ट्वेल्थ में पढ़ोगे, लेकिन मैं तुम्हें अभी ज्ञान के लिए बता देता हूं क्योंकि मैं चाहता हूं तुम लोग अभी से समझदार बनो। तो मैं क्या नहीं बनना, क्या नहीं बनना बताओ? तुम्हें नहीं बनना रट्टू तोते, क्या बनना है? कंसेप्चुअल तोते, ठीक है। तो कंसेप्चुअल तोते बनना है तुम्हें। और इंपॉर्टेंट एक चीज, चलो तुम्हारे लिए मुझे बताना था, क्या था वो बता देता हूँ, वो एक काम की चीज थी, मैं भूल गया वैसे तो। चलो ठीक है बता, नहीं नहीं याद आ गया मुझे, बता दूंगा थोड़ी देर में ना। चलो देखो मैं दिखा भी देता हूँ, चार्जर में देखो दो सॉकेट के ही बने होते हैं, देखो दो, दो का ही बना है, दिख गया? दो, तीन का नहीं होता। सुनना क्या होता है, होता यह है कि अगर वो जो लोहे वाले अप्लायंसेज जैसे प्रेस ले लो, है ना, तो कभी कभी इसमें अंदर ना जो वायर होते हैं, वायरिंग होती है, वो कभी कभी इससे टच हो जाती है, इससे, इस पार्ट से अंदर टूट गई जो भी हो, टच होने से क्या होता है, इसका चार्ज लीक हो जाता है। और वो चार्ज लीक होके पता है सबसे बड़ी गड़बड़ क्या है, ये जो मेटालिक डिवाइस होते हैं ना, मेटालिक जितनी भी चीज होती है, इन पे चार्ज अंदर नहीं रहता, चार्ज इनकी बॉडी पे आ जाता है सरफेस पे। सबसे बड़ी दिक्कत ये है। तो अगर तुमने यहाँ हाथ लगा दिया तो तुम्हें current लग जाएगा। तो जो सरफेस पे चार्ज जाने की जगह, सरफेस पे चार्ज जाने की जगह सरफेस चार्ज को अर्थ वायर का रेजिस्टेंस बहुत कम है, तो चार्ज कहां से जाना पसंद करेगा? सबसे कम रेजिस्टेंस वाले रास्ते से। तो ये चार्ज क्या करता है, अर्थ वायर के थ्रू होता हुआ समा जाता है अंदर। तो बेसिकली हम अर्थ वायर को इसलिए यूज करते हैं हाई। अब मैंने लिख दिया the metallic body of electrical appliances is earth by earth by means of an earth earth wire. Earth wire से कनेक्ट करते हैं उसे। Any leakage of electric wire, देख रहे हो, any leakage of electric wire is transfer to the ground by means of earth wire. Ground के ग्राउंड में भेज देते हैं अर्थ के थ्रू, ठीक है। क्या कह रहा है, this prevents the user of electrical appliances from getting electric shock. मतलब इससे तुम बच जाते हो, तुम बच गए तुम, ठीक है। और इसी बात पे एक बात बताना चाहता हूं, तुम लोगों को बहुत ना, बहुत सारे बच्चे ना फालतू में अंडर कॉन्फिडेंट है। लिटरली तुम में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं अच्छी प्रिपरेशन revision के बावजूद भी खुद पे कॉन्फिडेंस नहीं कर पा रहे। उसका एकमात्र रीजन यही होता है, तुमने बस प्रैक्टिस नहीं किया, आता तुम्हें सब कुछ है। ये चैप्टर एक्चुअल में बहुत आसान है, कोई न्यूमेरिकल नहीं है इसमें, कोई न्यूमेरिकल नहीं है, सीधा वन वर्ड आंसर है, ठीक है। तो आज मैं फिर से उन बच्चों के लिए कुछ बताना चाहता हूँ, कुछ गाना चाहता हूँ, जो बच्चे कहीं ना कहीं बस ये सोच रहे हैं, ये सोचते रहते हैं यार ये इतना पढ़ता है इसके नंबर आ जाते हैं, मतलब मैं भी इतना नहीं पढ़ता हूँ, मेरे तो नंबर नहीं आते हैं। तो जाने वो कैसे लोग थे जिनके मेहनत को रिजल्ट मिला है, हमने तो जब घर वालों से इज्जत मांगी, कांटों का हार मिला, समझे? चलो यार क्लियर, खत्म हो गया। This is the reason why it is important for metallic appliances to be earth. तुम्हारे लिए गाएंगे अगली क्लास में, जब तू अच्छा गाना है ना, टेंशन ना लो तुम। तो होमवर्क सुन लो, होमवर्क सुन लो, होमवर्क सुन लो, होमवर्क सुन लो। फिर से एक मॉक लगाएंगे सब बच्चे, एक मॉक टेस्ट पूरा science का, कंप्लीट science, ठीक है। और इस चैप्टर के जितने पीवाईक्यूज हो पाए, देखो इलेक्ट्रिसिटी में मैंने नहीं बोला, जबकि इलेक्ट्रिसिटी हार्ड था। इस चैप्टर में तुमसे अगर तुम मॉक नहीं भी लगाना चाहते, 50 क्वेश्चन अगली क्लास से पहले, 50 क्वेश्चन सिर्फ magnetic effect के, सब बच्चे magnetic effect के 50 क्वेश्चन, सभी छात्र छात्राएं, कोई भी दुनिया जहां का कोई भी सैंपल पेपर, कोई मैटर नहीं करता, जिसके पास पीडब्ल्यू का बहुत बढ़िया, जिसके पास नहीं है कोई बात नहीं, कहीं से भी 50 क्वेश्चन इस चैप्टर के तुम्हें लगाने हैं। जो टाइम टेबल बताया वो फॉलो कर रहे हो नहीं कर रहे हो बता दो मुझे, कर रहे हो? चलो तो टाटा बाय बाय। ये चैप्टर की बहुत छोटी क्लास थी, ये अच्छी चीज थी। तो अगली क्लास में मिलते हैं, और अगली क्लास में प्रिपरेशन से एक काम करना, पहले सब लोग ने एक बार चैप्टर का ना ओवरव्यू ले लेना, पढ़ के आना, थोड़ा सा देख के आना, तो, तो कॉन्फिडेंस ज्यादा मिलता है पढ़ने में ना। चलो bye bye, tata, see you.